नमस्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछणों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अति पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजया जी का स्वागत करता हूँ और अजया जी को बोलना है अजया जी को लेकिन पहले इनको हम उप्छारी क्रूप से पहले शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले थोड़ा इदर आजे है आप सेंटर है यहां, यहां, यहां. आपका स्वागत है, स्वागत है. क्यों रिवार में, स्वागत है. थाएंक यू. युकि अभी और है. अभी और? अई लेलु. लेलु सुब्लूबूरु. जावेजी को ने? जावेजी, CEC के मेंबर है. महतु कुना आति. है ठार बहुत बहुत स्वागता है चले बीच में काई आवात थैंड थानुद के साथ भी जिए उनिक्ट साथ रे पीच में आवा तेनि ए जिग हम आगाय था रह आट यह हुआ है आईए आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेसाद्धिघ जी अखलेज परभारी मोहन जी परवन खिरा जी और सिस्नेतित का आब आप कासका मानिय रहूल जी का आब हार पटकर करता हूं कि उन्होंने मुझे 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 कॉंग्रेस के ऐसे मजबूद हो उस पे मैं दिरनात कम करूँ हूँ किसी का अहंकार तुरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी कहजार भार्ती जिंदा पार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के ऐडियोलजी अच्छी है किसी को भांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक वार पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आप टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अचित नहीं है सर आप सब समझ रहें ना सर सब समझ रहें ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी सांती से देगी अब को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल आज कल साहब जानते न कौन है साहब जो चोविस घंटे जाग रहे हैं जो पहले अठारा गंटे जागते थे आवो चौविस घंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं सवाल सब्सक्राइब कर दिया है पपु यादब करें तुनाओ लडएंगे वो और अलाकमान का इंजार हैं क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंट्ली फाइट के भी आप जा की आदब को लिकड़ क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझIST हुता हुआ है उस पर हाईगमान का की सहमती ओ स्विकरिति के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाईगम उस पर फैसला लेगा.'ُ तो चार में तो अभी अटालीस घंटे बाकी है!' आजयी कलाप राहूल गांदी से मिले कलाप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्हों ने आपको RNA घैलान लाठी chakra première पर कैसे पार्टी में शामिल होने की RNA जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उभी कुछ पता दिए अग वो आप तेकरी सर्थ सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जातिये जनगर्ना कराएंगे और उस हिसाब से जितन जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएंगे जानते हैं भूलेंगे बी तो घर तक जाकर पूछेंगे तो यह सीजी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अंतिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जायेगा आपकी जिग्यां सा आज खतम होनी चाहिए मैंजिया को त सकत्ति हरा है ए है को को transpose क्यूंत के लिए सुजगे जो और है बहुत बड़ी है बहुत बड़ी है जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पाटी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 80 देने से पहले अंति मिच्छाब पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आज एज़े शान को वक्तो चलाएक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेधन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेख्ष के विशे में आपसे दोशत कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूंगा ने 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिताजी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदुलन के और दलित शोशित पीडित और अतिपिछणों के आवाज उटाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अतिपिशणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है। ये वैसे EBC में मलाह समाच से आते हैं। लेकिन ये सभी अतिपिशणों की आवाज बिहार में हैं। मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्ने किया वो भी बिना शर्त। तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीड़ित और जो अथ पिछड़ों की और पिछड़ों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इ इनी हिड़ों के साथ अजयजी का स्वागत करता हूँ और अजयजी को बोला है भलकु، ना अजयजी को लेकिन पहले इनको हम आप्सारी करूप से अच्छा पहले शामिल करा colours ऐसे थोड़ी बोलने देंगे पहले थोड़ाई अब हाँ और शाल्ड़ Sheriff इॡ़ आपका स्वागत है कॉंग्रेश करें स्वागत है अभी और है। अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेशद्यग जी, अखलेज जी, परभारी महंजी, पवन खेरा जी और सिसनेतित का आवार, खासकर मानिय राहूल जी का आवार पटकर करता हूं, जोनोंने मुझे मुझे मौका दिया है, पाटी को मजबूत करने के लिए, मैं पाटी जोईन कर रहा हूं, और पाटी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पर मैं दिनलात काम करूँ, परभारी महंजी, पवन खेरा जी और सिसनेतित का आवार, खासकर मानिय राहूल जी का आवार पटकर करता हूं, जोनोंने मुझे मुझे मौका दिया है, पाटी को मजबूत करने के लिए, मै पार्टी जोइन कर रहा हूं, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पर मैं दिनलात काम करूँ, इस भी किसी का हंकार तोरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस पाना है, जब तो आपको टिकट डिनाए हो गया, तो क्या यही है, जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रेस का इडियोलजी अच्छी है, तो किसी को भांसी की भी सजा होती है, तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है, सर मेरा आप टिकट काट रहा है, आपने में जी एक पर पूछा भी नहीं, सिधा सिधा मैंने आकवार्ट टिवी में दे सर सब समझ रहे ना, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर, ये चुनाओ जो है धनबल personnage का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीते का, आप जो ये लोग जो हंकार फेला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी. परबन जी, इसरा भार्ती जनता पार्टी का सितिन सांसर्थ है, क्या अब भी आपके तर्कास में कुछ है जो और आने बादे हैं? आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 गंटे जाग रहे हैं, जानते न कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 गंटे जागते थे, वो 24 गंटे जाग रहे हैं, इतने चिंति कि अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंड्ली फाइट के भी आप जाहिए चुनाओ लड़िए पार्टी आपके साथ है इस चिती पूर्णिया में और पपू यादब को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिफ्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ बहुता हुआ है उस पर हाईकमान का की सह मति और स्विकृति के बाद होता है तो फिर हाईकमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के ऐलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें उपी कुछ बता दिए सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा हुई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे पंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल जाएंगे यह ने भूलेंगे भी घर तक पुछेंगे सिर्च हो गया है और आपको मालूम है चार तरीक अंतिम डेट है आज दो तरीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जियासा आज ख़तम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया हाथ राई है जाओ-देदीज सब्सक्राइप परजाब दिखायो खर पर दिए सद्देदेदा भी जाओ-धदेदा बहुत बड़ी है बहुत बड़ी है जाओ-धनल देदा तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारती ये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर पूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अं जे निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शर्ट कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर रान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूँगा नए ने ने आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शवड़ों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को बोलना है बलकु अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्सारिक रूप से पहले शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहने हे खोड़े खोड़े हैं इदर आजिया आप अचैंटर यहाँ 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 यह यहाँ आपका स्वागत है स्वागत और बाद प्रिवार ने स्वागत है Thank you. खड़े होना है आजा हो गया है ताइंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्यक जी अख्लेजillar परभारी मोहन जी पवनघ्रा जी और सिस नेतिब का भार मानिय रहों जी जीचां मानिय डिल्स पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पे मैं दिन लाद काम करूँ परभारी मोहन जी परवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानेराहुल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस की आडियोलजी अच्छी को पहांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरी क्छा पूछ सब समझ रहे ना सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा और जो यह लोग जो अहंक करते हैं गंदे गंदे कोमेंट करते हैं सब का जबाब जनता देगी सांती से देगी आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल आज कल साहब फोटे-टे-टे जाग रहे हैं जानते ना कॉन है साहब जो चौइस गंटे में जो पहले इठारा गंटे जागते थे और वह चौविस गंटे जाग रहे हैं इतने चिंते था स्थिति अस्पस्ट करते हैं अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के लिए आप जाहिए चुनाव लड़ेंगे वो और अलाकमान का इंजार हो क्या अगर वो पार्टी ड आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाईकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी तो फिर हाईकमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजय जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें उगी कुछ बता दिए अग वो आप ते करें सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछ ले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां जहां कॉंग्रेस की सरकार हम आप ऑट ऑर जहां जाती है जर्ड़ना कराएंगे और उसे हिससाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिछ्षेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक ये जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो य सबस्की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश्टी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे और आपको मालूम है चार तारीख अंतिम डेट है आज दो तारीख हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया हाथ लाइए जन्नेवाद तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारतिय जन्नता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जन्नता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भ थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है उसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है तो आपका हम स्वागत करेंगे अपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहाँ के रादनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दोशत कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझभफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निसाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जोइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्णे किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के पीड़े और जो अथ पिछणों की यह पिछणों की जो लड़ाई है वो और मश्बूत होगी और मैं इन्ही शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है आजय जी को पहले इनको अफ़शारिक अच्छा पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़ी बोलने देंगे पहले है इधर आज़ा आप इधर आज़ा आप इस ये आप सेंटर ये ये येश ये ये आपका स्वागत है सब्सक्राइब जो कांगरेस हई ट्रवार में स्वागत है थैंक यू कि अभी और रहे हैं? अभी और आये लिलु लिलु कुलों बूंदू एक जवेजी को तो जवेजी दिवेजी CEC के मेंबर है पहतु पूनाथ तो इन दो रही है? कर दो दुन्सा। बहुत बहुत स्वागात। कड़े ओना है? खड़े होना है आजा हो गया तैंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखले जी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिसनेतित का अबहर मानिय रहूल जी का अबहर पटकर्ट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिसनेत्रित का अबहार मानिराहुल जी का अबहार पटकर्ट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जॉइन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलाद काम करूँ किसी का अहंकार तुरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी पहज़ार भार्टी जिन्दा पार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी, आज आप कॉंग्रेस जॉइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं, जब आपको टिकट डिनाए हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस की आइडियोलजी एची है? सर, किसी को भासी की भी सजा होती है, तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है सर, मेरा आप टिकट काट रहे हैं, आपने मिजी एक वार पूछा भी नहीं, सिधा मैंने आकवार्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट काट गया, तो कहीं से नहीं अचित नहीं है, सर सर, आप सब समझ रहें ना, सर, सब समझ रहें ना, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है, सर, ये चुनाओ जो है, धनबल वहुबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा, आज यह लोग जो अहंगार फैला रहे हैं खास कर सोसल मेडिया में जो जो भी कमेंट करते हैं, गड़े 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 कमेंट करते हैं, सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगी. परवन जी इसरा भार्ती जन्था पार्टी का सिटिंसांसथ है इस वह आपके सामिल के हैं आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आजकल साहिब 24 गंटे जाग रहे हैं जानते ना कौन है साहिब जो 24 गंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाहिए चुनाव लड़िए पार्टी आपके साथ है इस्थिति पूर्णिया में और पपू यादव को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परि इसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कलाप राहूल गांधी से मिले कलाप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है औ इनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का, तो वो कब तक हो जाएगा? पहले अंसर कौन करें, उजी कुछ पता दिए. अब वो आप ते करें, सर. सर, मानिय राहुल जी से मैं मिला था, दस मिनट की चर्चा हुई थी, तो उन्होंने पूरे कॉंग्रेस के वीजन को समझाया था, कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही, और मुझे इस बात की प्रसंता रही, कि जो हमारे पिता जी का वीजन था, पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे, जो सबसे दवे कुछले के थी, तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं, और आने वाला समय में, जशा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है, कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी, सभी जग हम जातिये जन्गर्ना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी, तो हम करेंगे, तो यह सब चीज अच्छा लगा, और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं, बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है, तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है, अब अखिलेश्जी आप, आपको लगा, भूल दाएंगे, ने, ने, हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो यह घर तक जाके पूछेंगे, आपको इस ने, सी-सी हो गया है, और आपको मालूम है, चार तारीख अंतिम डेट है, आज दो तारीख हो गया है, तो हो जाएगा, आपकी जिघ्यासा आज खतम होनी चाहिए, हो गया, हो गया, हो गया, सबस्क्राइब अजय करें आप गता है खाल के दुद्धिन नियुक्ट अगे है करें दो जानिवाद बुद्धिन अगी तरह नियुक्त भाट अगे शाप्ड़िए जापके तो जाप वह गए जापके जादा प्रण्ड़ युक्त तो बड़ी ख़बर आपको बता दे भारती ये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनौ में धनबल नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर पूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 83 देने से पहले अंतिमिच्छा पूछी जाती है उसे पूटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के निशे में आप से दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निसाज साहब हमलों के भी नेता थे और एबी सी की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ ईबी सी का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफर पूर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा, बलकि इनके बिक्तित्व और कृतित्व से निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, तो नमश्कार आप सब लोगों को, मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिताजी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के, और दलित, शोशित, पीडित, और अति पिछणों के, आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अतिपिशणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिशणों की आवाज बिहार में है मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अति पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है? अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्शारी क्रूप से पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले हैं फोड़े इदर आजी है आप अप सेंटर ने आप का स्वागत है अरी नी नी यह संदी का साहिए जलो चांडरे स्वारिवार में स्वागत है जलो चांडरे स्वागत है खड़े होना है आजा हो गया है तैंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें करता हूं कि उन्होंने मुझे मोका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोइन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पे में दिनात काम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के आडियोलजी अच्छिए अच्छी को पहांसी की भी सजा होती है तो उ तिकाठ गया है तो कहीं से निया अचित नहीं है ऊट रहरे हैं आप सब समझ रहे हैं न तो पार्टी के उ औहांकार से नहीं चलता है यह चुनाओं धन्बल वाहूबल का नहीं है जंता के बिल का हैं तो जिसका जंता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओं वही जीतेगा आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोसल मेडिया में जो जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी सांती से देगी परवन जी ये तीसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिं सांसथ है इसको आपने सामिल के क्या अब भी आपके तरकस्ने कुछ है जो और आने पार आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आजकल आजकल साहब और चवबीस घंटे जाग रहे हैं जानते ना कौन है साहब जो 24 घंटे जाग रहे है जो पहले अठारा घंटे जागते थे और वह चौबीस घंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं सब्सक्राइब करें अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाहिए चुनाव लड़ेंगे वो और अलाकमान का इंजार हो क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन ही आदब गोलिकर क्या है आपकी प्रशन बढ़ा अच्छा है आपकी जो जिग्ञासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाईकमान का की सहमती औस स्विकरीती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है अजय जी कलाप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिये जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीजी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उजी कुछ पता दिए अग वो आप तेकरी से सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वहीं कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी सभी जातिये जनगर्ना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएं अंतिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया हो गया हाथ लाइए हाथ लाइए भारती जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जट गए है और उन्हों ने कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहं कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से आजय निशाद को वक्तों चलाए एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेधन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेख्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफरपूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूंगा ने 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायद की थी तो नमश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार वार और दो वार ये संससदस से रहे हैं सिर्फ इतना ने समाजवादी अंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अतिपिशणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है। ये वैसे EBC में मलाः समाट से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिशणों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजे जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने किया वो भी बिना शर्ट तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अथ पिछड़ों की और पिछड़ों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी सब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को बोलना है और आजय जी को लेकिन पहले हिनको हम अफचारी करूप से पहले शामिल कराएं ऐसे फोड़े बोलने देंगे आप का स्वागत है अब का स्वागत है अब का स्वागत है जैवेड जी एचिह के मेंबर है जैवेड जी सीजी के मेंबर है भाल बहुत बहुत सब्सक्वार भीच मेंकल साहदे खड़े होना है आजा हो गया तैंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखलेजी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानिय रहूल जी का आवार पटकट करता हूं क्योंने मुझे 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 कॉंग्रेस कैसे मजबूद हो उस पर मैं दिनलाद कम करूँ हूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी पहचार भारती जिन्दापार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट देनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के ऐडॉल जी किसी को पहसे की सजा होती है तो उसकी आखरी क्षा पूछे जाती है सिधा सिधा मैंने आकवार्ण टीवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से निया अचित नहीं है सारण आप सब समझ रहे ना सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है यह चुनाव जो है धनबल वाहूबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाव वही जीतेगा, आज जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते है गंदे गंदे कोमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी. परबन जी, इसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिन सांसत है, वो आपने सामिल के है, क्या अब भी आपके तर्कास में कुछ है जो और आने वाले हैं? आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 गंटे जाग रहे हैं, जानते न कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 गंटे जागते थे, वो 24 गंटे जाग रहे हैं, इतने चिंति आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजय जी कला आ आप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिए जैसे पाटी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लडने की भी हरी जंडी दी है और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा सर मानिय राहुल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की र कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जातिये जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीच अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल जाएंगे है नहीं हम जानते हैं भूलेंगे भी तो इगहर तक जाके पुछेھंगे नहीं सीसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीख अंतिम डेट है आज दो तारीख हो गया है तो हो जायेगा आपकी जीजया साै आज खतम होनी चाहिए कर दोची हो गया हो गया हो गया हो गया हो Tek कर दो तो ञो enhance बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है बड़ी ख़बर ये है, कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा, कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर्पुर से सांसत थे, टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा, कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है मुझसे पूछा तक नहीं गया, टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ, और ख़बर ये भी है, कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझसे परपुर से आज़े निशान को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो, वो भाजपा में क्या कर रहे थे, अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से, लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में, वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है, मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है, तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का, वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते, 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी, इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा बलकि इनके बिक्तित्व और कृतित्व से निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जनता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा नए ने ने आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदुलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अतिपिछडों की आवाज को हमेशा बुलन करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीडित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है अजय जी को लेकिन पहले इनको हम उप्छारिक रूप से पहले शामिल कराई ऐसे थोड़े बोलन जोड़ो, इधर आजिए आप o माल्त गाज को. ऐसके अपसंट के तरहैं है? अपसंट के अपसे करे सरह के, आपका स्वागत है. आपसे के वाधी राद्यवार का शाउगत है, साइट आथा का था खार स्वागति है, ताय जूदह. कि यह बी और है? जी अजय को आणक चाहर बहुत बहुत स्वागया तो अभाए बीच में आवा थैनि ये, आए ये, आए ये, आए, आए ये, आए, आए. आए, आए. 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 आपका स्वागत है, अब आप अपने विचार सब के सामने रखें। और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलाद काम करूँ। और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है। अजब तो आपको टिकट डिनाए हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस की आइडियोलजी अच्छी है। तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है। सर, मेरा आप टिकट काट रहा है, आपने में जी एक वार पूछा भी नहीं। सिधा मैंने अकवार्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट काट गया, तो कहीं से नहीं अच्छीत नहीं है। सब समझ रहे, नहीं चलता है। खास कर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंधे-गंधे-गंधे कॉमेंट करते हैं सब का जवाब जनता देगी सांती से देगी अब रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आजकल साहब 24-소리 जाग र है। चानते ना कोन है साहब जो 24 लूप जाग रहे है। आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बागी है आजे जी कला आप राहूल गांदी से मिले कला प्राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिये जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के अखले एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें उगी कुछ बता दिए अग वो आप तेकरी सर मानिय राहुल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछ लेके थी तो मानिय राहुल जी भी वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश्जी आप आपको लगा हम भूल जाएंगे आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया हो गया लाइए हाथ लाइए लाइए दन्यवाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गये हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी आपको बता दें भारती जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गये हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अज अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्हों ने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है उसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से आज़े निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दोशत कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और इबीसी की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ इबीसी का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जोइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्णे किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशीट पीड़ीट और जो अथि पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को बोलना है आज आजाय जी को लेकिन पहले इनको हम आफचारी क्रूप से अच्छा पहले शामिल करा आए ऐसे थोड़ी बोलने देंगे पहले रहा है थोड़ी दें इदर आज आज़ा आप यह इस यह आप का स्वागत है रिंदरे जुने निया समय समय से अहे तरास। कांडरेस हेवार में स्वागता है। थाक्डू में भी हो रहे है। अब हो राए ये लेदू जावेजी को ओठाद जावेजी CEC के मेंबर है। अहे थे थे भूनात है। तुम लएगे अश्राशद का शेता । आए बेचम आवा काई जा जा बाहत बहुत खागए था तॉवा काई छया था खागएज जी ने बीचमे आवा कायगा खाले हो नहीं अगैंट ता हम अगैंट देख्ष्ट अगाए था खाले हुश्ट पूगए था विद्ट स्थर्ट गल्सक्वेरगगी अण आपका स्वागत है, अब आप अपने विचार सब के सामने रखे. कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिन लात काम करूँ. परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार, खासकर मनेराहूल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, कि उन्होंने मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जॉइन कर रहा हूँ, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिन लात काम करूँ. किसी का अहंकार तोरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है. मजबूत सिपाही के तौर पर थी, आज आप कॉंग्रेस जॉइन कर रहे हैं, और इस वक्त कर रहे हैं, जब आपको टिकट डिनाय हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस की आडियोलजी है? किसी को भांसी की भी सजा होती है, तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है, सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं, आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं, सिधा आप मैंने आकवार्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट काट गया, तो कहीं से नहीं अचित नहीं है, ज़िए क्लाएब तो कि क्या आप सब समझ रहें ना, पारटी में अहंकार से नहीं चलता है, सर, यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता संमान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा, और जो य जो जो भी गंहीं करते हैं, गंधे गंधे करते हैं, सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगी अब ही कि उसनल तर्ट करते हैं आप को रोज तो हम कुछ ना कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे आगे देखिये, बहुत कुछ होने वाला है आजकल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं। जानते ना कौन है साहब जो 24 घंटे जाग रहे हैं। आजकल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं। अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाईकमान उस पर फैसला लेगा। तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है। आजे जी कला आप राहूल गांधी से मिले, कला आप राहूल गांधी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंटी दे दी हैं। पार्टी में शामिल होने की हरी जंटी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंटी दी है। कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था, पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे, जो सबसे दवे कुछले के थी, तो मानिय राहूल जी भी उही कर रहे हैं और आने बाला समय में जश जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी, सभी जग हम जाती है जन्गना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी, तो हम करेंगे, तो यह सब चीज अच्छा लगा, और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं, बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है, तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है, अब अखिलेश जी आप, आपको लगा, भूल जाएंगे, ने, हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे, तो, ने, सीसी हो गया है, और आपको मालूम है, चार तारीक अंतिम डेट है, आज ने, हम दो ने, तो, दो घर दो, तारीक हो गया है, तो, हो जाएगा आपकी जिगाता, मुझासा, आज खत बहुत बड़ी हैं बहुत बड़ी हैं जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पाठी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंतिमिच्छा पूछी जाती है मुझसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से आजय देशान को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक काब ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर रान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलिज, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे इबीसी में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के पिड़े और जो अथि पिछड़ों की और पिछड़ों की जो लड़ाई है वो और मश्बूत होगी और मैं इन्ही शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को कि अजाए जी को लेकिन पहले हिनको हम औपचारीक रूप से अचा पहले शामिल करा हैं यह से थोड़ी बोलने देंगे हाँ पहले है ठोड़ा इधर आज़ आज़ा आप अप इसे आप अप सेंटर आप इस यह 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 आपका स्वागत है। जवेच जी के मेंबर है। जवेच के मेंबर है। Thank you. आई आई आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखले जी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकर करता हूँ कि उनontonे मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन करा हूँ और पार्टी कैसे मजभूत हो कॉंगरेश कैसे मजभूत हो इसको मैं दिन राह्ट काम करूँ परभारी मोहन जी, परवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानेराहुल जी का आवार पटकर्ट करता हूं कि उन्होंने मुझे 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 मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पर मैं दिन लात कम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस पाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी, आज आप कॉंग्रेस जोईन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया, तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के आडियोलजी अच्छे है सब समझ रहे हैं पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है यह चुनाओ जो है धनबल वाहुबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा आप जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मीडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी पर बंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गंदे-गं कि अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के आप जाहिए चुनाव नड़िए पार्टी आपके साथ है इस्थिती पुर्णिया में और पपु यादब को लेकर क्या है आप की प्रश्न बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा सम्झ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उप्री कुछ बता दिए अब वो आप ते करें सर सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जशा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो ने चार तारीक अन्तिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया, हो गया साँ हाँ लगी हाँ साँ लगी बाक बाद स्वागत त्या बाद बिद्ध को भले ना? बोग बदे यह मोग बदे बोग बदे तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अ जामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर पूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपर पूर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक काब ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार चारी है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दोशत कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफरपूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूंगा ने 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलिट, शोशित, पीडिट और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अफ़ारी क्रूप से पहले शामिल कर रहा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले थोड़े इदर आजए आजए आप सेंटर आजए यह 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 आपका स्वागत है अरी नी नी आजए यह संधे के साही जालो कांग्रेस अरिवार में स्वागत है यह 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 –भर आजएङ ले यह यह. लुट खड़े होना है आजा हो गया है तैंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मर्णेर जी ए पर्भारी महन जी प्रवनखिण जी और सिस नेतित का आओजिए खासकर मने रही हो जी गाओज Knudha करता हूं कि उन्होंने मुझे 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 कॉंग्रेस के ऐसे मजबूद हो उस पर में दिरनात कम करूँ अब किसी का हंकार तुरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के आडियोलजी अच्छी को पहांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक्ष गया तो कहीं से ने अच्छीत नहीं है सर अब सब समझ रहे ना सर सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी आप जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी सांती से देगी परवन जी इसरा भारती जनता पार्टी का सितिं सांसत है जो आपके तरकस्ने कुछ है जो और आने बादे आपको रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आजकल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं जानते ना कौन है साह सब्सक्राइब करें जानते हैं अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाईए चनाव लड़िए पार्टी आपके साथ है इस्थिति पुर्णिया में और बश्न बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजय जी कलाप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिया जैसे पाटी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उजी कुछ बता दिए अब वो आप ते करिए सर सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को अब को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे पंचित समाज की राजनीती करते थे जो सब से दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जशा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जगह हम जाती है जन्हान कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो ने सी सी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अंतिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया, हो गया राइए हाथ राइए हाथ राइए दन्यवाद पार्टी आपको बता दें भारती जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी खबर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 83 देने से पहले अंति मिच्शाद पूछी जाती है उसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफर पूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूंगा ने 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदुलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अतिपिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीडित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ आज़ाई जी का स्वागत करता हूँ और आज़ाई जी को बोलना था? न मैं अज़ाई जी को लेकिन पहले इनको हम अचारी क्रूप से पहले सामिल कर रहा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले अज़ाई इदर हाँ? में समय कने देता है आप सेंटर आपका स्वागत है मिंसाइब Хाई अृ यह स्वागत है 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 դो आंक यॐ थारो यूप की अभी और है अभी और एやए लेले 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 लोकहताः ॉश्य। उफ्यीर की सीडृ श्यूपह साठ एक जावेच निय केमें आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखले जी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पे मैं दिनलाद काम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी पहजार भारती जिंदा पार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रेस की ऐडियोलजी अच्छी है किसी को भासी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक वार पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आक वार्न टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अच्छित नहीं है सर आप सब समझ रहें ना सर सब समझ रहें ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोसल मेडिया में जो जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी सांती से देगी आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आजकल आजकल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं जानते न कौन है साहब जो 24 घंटे जाग रहे हैं जो पहले 18 घंटे जागते थे और वो 24 घंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं सब्सक्राइब करें अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंड़ी फाइट के भी आप जाईए चलाव नड़िए पार्टी आपके साथ है इस्थिती पूर्णिया में और पपू यादब को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाईकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी तो फिर हाईकमान उस पर फैसला लेगा ठीक है तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कलाप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उभी कुछ बता दिए अब वो आप तेकरी तो सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के विजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि ज कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी सभी जातिये जनगर्ना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो ने सी सी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अंतिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए इसक्क circumstance खिए कर भिक खेडाश सिंदिए MAज संस वार जाऊ एका उम से लोग्याश खेडिर बिφοre टी गिंद कर बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के निशे में आप से दोशत कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना किवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा, बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, नए ने ने आपको बोलना चीए मित्रों, सबको तो नमश्कार हो गया ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, तो नमश्कार आप सब लोगों को, मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के, और दलित, शोशित, पीडित, और अतिपिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अतिपिछणों की आवाज को हम हमेशा बुलंद करते रहे हैं, और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अतिपिछणों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्ने किया, वो भी बिना शर्त, तो पूरे कंग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित, पीड़ित और जो अतिपिछणों की और प समलित हो कि अइनके स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोला है जो पहले है कि पहले इनको हम उफचारिक बहु कर आए परहें शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले हैं इधर आजे हैं आप कर अप रहें आप इदर है इस एप आप का स्वागत है कॉंग्रेश नारिवार में स्वागत हैं, थांक जू अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेशद्यग जी, अखलेजी, परभारी मोहन जी, पवन खिराजी और सिसनेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पाटी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पे मैं दिनलाद काम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोईन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस की आडियोलजी अच्छी है सब समझ रहे हैं पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे गंदे कोमेंट करते हैं, सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगी. प्रवाब जी, ये तीसरा भार्ती जनता पार्टी का सितिन सांसथ है, क्या अब भी आपके तरकास में हैं, जो और आने बादे हैं, आगे आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 गंटे जाग रहे हैं, जानते न कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं, वो 24 गंटे जाग रहे हैं, इतने चिंतित हैं, जानते हैं, जानते हैं, जानते हैं, क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं, तो उन पे कारवाई होगी, या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है, कि फ्रेंड़ी फाइट के भी आप जाहिए, जानते हैं, इस्थिती पूर्णिया में और पपू यादव को लेकर क्या है, आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाईकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है, अब अगर परिस्थिती आएगी, तो फिर हाईकमान उस पर फैसला लेगा, ठीक है, तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है, आजे जी कला आप राहूल गांदी से मिले, कला आप राहूल गांदी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल हो क्या उन्होंने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लडने की भी हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके है, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है, तीनों सीटों पर कैंडिडेट के ऐलान का, तो वो कब तक हो जाएग पहले आंसर कौन करें, उजी कुछ बता दिएगा, वो आप तेकरी से, सर, मानिय राहूल जी से मैं मिला था, दस मिनट की चर्चा होई थी, तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के विजन को आपको समझाया था, कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही, और मुझे इस बात की प विजन कर रहे हैं, और आने बाला समय में, जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है, कि जहां-जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी, सभी जग हम जाती है जन्गना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी, तो उ हम कर तो यह सब चीज अच्छा लगा, और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं, बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है, तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है, अब अखिलेश जी आप, आपको लगा, भूल जाएंगे, ने, ने, हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो घर तक ज मुझेंगे, तो, ने, सीसी हो गया है, और आपको मालूम है, चार तारीक अंतिम डेट है, आज दो तारीक हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए, होग जी ङनले कोागी दोग जोग जोग जाहीआ करने बार्ट अखागी बहुत बड़ी है बहुत बड़ी है बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर्पुर से सांसत थे, टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 80 देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है मुझसे पूछा तक नहीं गया, टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझसे परपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है तो आपका हम स्वागत करेंगे अपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में, वहां के राधनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चम्पारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूँगा नए ने ने आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछणों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ आजए जी का स्वागत करता हूँ और आजए जी को बोलना है बिल्कुल अजए जी को ये को लेकिन पहले इनको हम अपसारिक रूप से पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले हैं फोड़ो इदर आज दिएवार आप जा आपकी सेंटर में यहाँ यह यह यहाँ यह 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 का स्वागत है इस खालो, चालो, कॉंडरे वरिवार में स्वागत है थैकु. तुकि अभी ओर है? अभी ऊँट्री है. जावेदी। जावेदी SCC के मेंभर, मेहतुपन आदु मों अभी कि पृत को शारной. शार में कींहन कहते है. क्थृत जात जा? खड़े होना है आजा हो गया तैंक यू आई हाद आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मनिय परदेशाद्यक जी, अखलेजी, परभारी महँजी, पवन खिराजी और सिसनेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकर्त करता हूं कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पाटी को मजबूत करने के लिए मैं पाटी जोइन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिन लाद काम करूँ परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार, खासकर मनेराहुल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजब तोरना है, और अपना खोया हूए सम्मान हमको वापिस पाना है, जब तो आपको टिकट डिनाय हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस के आडियोल जी, सर किसी को भासी की भी सजा होती है, तो उसकी आखरी इक्छा पूछे जाती है, सर मेर आप टिकट काट रहे हैं, आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं, सिधा मैंने अकवार्ण टीवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया, तो कहीं से नहीं है, जिसकी अच्छे इतना है, सर, आप सब समझ रहे हैं, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है, सर, यह चुनाव जो है धनबल वाहूबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा, आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-ग गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगी, तीसरा भार्ती जनता पार्टी का सितिन सांसथ है, जिसको आपने सामिल के है, क्या अब भी आपके तर्कस में कुछ है, जो और आने बारे हैं, आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर जाले 18 घंटे जागते थे, वो 24 घंटे जाग रहे हैं, इतने चिंतित हैं, सवाल सर्फ है, कुछ जिस्थिति असपस्ट करते हैं, आप लोगों ने उनको ये कह रखा है, कि फ्रेंडी फाइट करें, चुनाव लड़ेंगे वो, और अलाकमान का इंजार हैं, क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं, तो उनके कारवाई होगी, या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है, कि फ्रेंडी फाइट करें, आप जाईए चुनाव लड़ेंगे, पार्टी आपके साथ है, इस्थिति पूर्णिया में और पपु यादव को लेकर क्या है, आ हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है, अब अगर ऐसी परिस्थिति आएगी, तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा, ठीक है, तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी हैं, आजे जी कलाप राहूल गांधी से मिले, कलाप राहूल गांधी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है, कि सर, सीसी अग वो आप ते करिए था सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा हुई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पीटाजी का वीजन था पीटाजी लिए भी हमारे बंची-समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले की थी तो मानिय राहूल जी भी ओहीं कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बूला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जन्गना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश्टी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो ने सीसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अन्तिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया लाइए हाथ लाइए जन्यवाद है तो बहुत बड़ी है तो बड़ी आपको बता दे भारतिये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजए निशाद अब कॉंग्रेस के साद्व जड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में ए कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दोशत कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफर पूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल इबी सी भोट हमलों के तरफ हाएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग एमपी भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जोइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूंगा नए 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 आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिताजी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदुलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अतिपिशणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है। ये वैसे एबी सी में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिशणों की आवाज बिहार में हैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त। तो पूरे कॉंग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीड़ित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अफ्षारिक रूप से तले शामिल करा है ऐसे थोड़ी बोलने देंगे फोड़ाई इदर आजे आजे यहाँ अजे आजे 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 सब्सक्रा बाद कहा सिसंटूर्ड में, सब्सक्राइब के रामी तुर्डड्य ने का ile थे सब्सक्राइबर पूटकर्राइब जविरुन quiz अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मनियर परदेशाद्यग जी, अखलेशी, परभारी मोहन जी, पवण खिरा जी और सिस नेतित का अबहर, खासकर मनियराहूल जी का अबहर पटकर्ट करता हूं, कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोईन कर रहा हूं, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलात कम करूँ हूँ पूरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है। सिधा आप मैंने अक्वाड टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से निया अचित नहीं है सर। सर आप सब समझ रहे ना सर सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर। यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा। आप जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोसल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे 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 कॉमेंट करते हैं सब का जवाब जनता देगी सांती से देगी। अगर जी इसरा भरती जन्ता पार्टी का सिफिन सांसत है जिए आप को रोज तो हम कुछ नकुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है। आजकल साहिब 24 गंटे जाग रहे हैं। जानते हैं से कौन है साहिब 14 गंटे जाग रहे हैं। आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजै जी कल आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लडने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके है बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उजी कुछ बता दिए अब वो आप ते करें सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को सम्झाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की परसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे पंचित समाज की राजनीती करते थे जो सब से दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉमेरेस की सरकार आएगी सभी जग हम जातिये जन्गना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल दाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे आपको मालूम है चार तारीक अनतिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जायगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया हो गया हाथ लाए हाथ दन्यवाद बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंघ्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंघ्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से आजय निशाद को वाक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है तो आपका हम स्वागत करेंगे अपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहाँ के रादनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्ने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीडित और जो अथि पिछड़ों की और पिछड़ों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इन्ही शब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को बोलना है आजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्चारिक रूप से अच्छा पहल फोड़ाई इदर आजिए आज पहले इस यह जी जी इस आपका स्वागत है अरी नी नी है समय अरी का साथ जो अरी समय के स्वागत है स्वागत है थैंक यू खूंट प्लिए अब और है अबशे में जावेट जी, CEC के मेंबड है, हाँ, मेह तो पून है, अहीत कुन है। बहुत बहुत स्वाइब नहीं हो जात को नहीं है। कि अजरे बीच में आवा तैनिक लुबाद एक आई एए है। खाढे होना है। खाढे होना है? आजा हा है, आजा एहा है? अब आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें अपने परदेष सद्यग जी अखलेश परभारी महाण जी पौवन खेडा जी और सिस नितित का अबार मांज करता हूं क्योंने मुझे मुझे मोका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी ज्वाइन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पर मैं दिन आतकाम करूँ परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार, खासकर मानेराहुल जी का आवार पटकर करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जॉइन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पर मैं दिन आतकाम करूँ किसी का हंकार तुरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी कहँचार भार्टी जिंदा पार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रेस की ऐडियोलजी अच्छी है तो उसकी आखरीक सब पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक वार पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आकवार्ट टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अचित नहीं है सर आप सब समझ रहें ना सर सब समझ रहें ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोसल मेडिया में जो भी कोमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कोमेंट करते हैं सब का जवाब जनता देगी सांती से देगी यह आप गो रोज तो हम कुछनकुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे-आगे देखिये बहुत कुछ होने वाला है आजकल साहब चौवीस घंटे जागरे हैं पहले अठारा गंटे जागते थे यह वो चौवीस घंटे जागरे हैं इतने हैं सब्सक्राइब ने सिंबल दे दिया है पपु यादब करें तुनाओ लडएंगे वो और अलाकमान का इंजार हैं क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप ज आपकी प्रश्ण बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझगा होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमति और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्त्तिती आएगी तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेग तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उभी कुछ पता दिए अग वो आप तेकरी तो सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के विजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि ज प्रसंता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जयसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बूला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार रही सभी जग हम जातिये कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएंगे नहीं हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे नहीं सिसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीख अंतिम डेटह करे आज 2 तारीक हो गया है तो हो जैगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए अजना टेस्व छानि पार कि अ हो गया हो गया हो गया होने चाहिए लागे और सहरुगा तन्यवाद बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है तो बढ़ी ख़वर आपको बता दे भारती जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ने ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आज एज़े शार को वक्तों चलाएक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेख्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चमपारन के इलाके में ना किवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा, बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, ने, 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों, सबको तो नमश्कार हो गया, ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, नमश्कार आप सब लोगों को, मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिताजी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने क या वो भी बिना शर्त, तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अथि पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है, वो और म मैं इनी शब्दों के साथ, आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को, बोला है? आजय जी को. लेकिन पहले इनको हम अप्सारी क्रूप से. अच्छा. पहले शामिल करा है, ऐसे थोड़ी बोलने देंगे. आपका स्वागत है स्वागत है स्वागत है थांक यू अभी और है आपके है जावेजी है जावेजी जावेजी स्वागत है मेंबर है मेथोपोन आठी आरे बीच में आवा तानित आरे भी आवा देत आरे ए आरे खाड़े होना है आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखे मानिय पर्देश द्द्देग जी अखलेजी परभारी मोहन जी पवन खेडा जी और सिसनेतित का अबहर मानिय राहुल जी का आबहर पटकर करता हूं कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पाटी को मजभूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो उस पे मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानेराहुल जी का आवार पटकर करता हूँ कि उन्हें मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो उस पे मैं दिनलाद काम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी पहजार भारती जिंदापार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस की आइडियोलजी अच्छी को पहांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरी इक्षा पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक पर पूछा भी नहीं सिदा मैंने आकवाड टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नियाचित नहीं है सर आप सब समझ रहे ना सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बलका है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुना वही जीतेगा आज यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोशल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी. आज कल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 घंटे जागते थे, वो 24 घंटे जाग रहे हैं, इतने चिंतित हैं. पुर्णिया में और पपु यादब को लेकर क्या है? या आप लोगों ने उनको ये कह रखा हैं कि फ्रेंट्ली फाइट के भी आप जाईए च्कावन और ये पार्टी आपके साथ है. इस ठितिती पुर्णिया में और पपु यादब को लेकर क्या है? आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है. आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है. लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है. अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा. तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है. आजे जी कला आप राहूल गांधी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है? और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है, तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का, तो वो कब तक हो जाएगा? पहले आंसर कौन करें, उजी कुछ बता दिएगा? और आने बाला समय में, जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है, कि जहां-जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी, सभी जाती है, जनगना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी, तो हम करेंगे, तो यह सब चीज अच करेंगे, ने, ने, हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे, तो, ने, सीसी हो गया है, और आपको मालूम है, चार तारीख अंतिम डेट है, आज दो तारीख हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए, अजर्थ के जाहिए, तो हो जाएगे, तो होग तो होगे पूले अगे हैं, तो वाएगे हैं, तो होगे हैं, एहेमlaughs को जाएगे हैं, जाहेँ हैं, आएगे हैं, तूर्फारीट तारीट, स्वाखएँ प्टेए niyezdshe eda? बस्सित इ Always खतारीघ Perfected! बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी, बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता, मुझपर पूर से सांसत थे, टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन् वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला लगातार जा रही है अक्तूबर को हुआ हो, वो भाजपा में क्या कर रहे थे, अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे, आपचारिक रूप से, लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में, वहां के राधनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है, मुझभफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है, तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीति में जो रिलिवेंस हुआ EBC का, वो उनके वजह से हुआ, और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते, 2019 का चुनाओ जीते, उसके बाद अच्छा कहा, आपने की ये भाजपा में क्यों थे, इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ, लेकिन घूटन में ही रहते थे, कई बार बात होती थी, इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से, पुरा मुझभफरपूर के इलाके में, दरबंगा, मदुबनी, चंपा कारण के इलाके में, ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा, बलकि इनके बिक्तित्व और कृतित्व से निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद. एक सिटिंग MP, भारतिय जनता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें, कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, ने, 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 आपको बोलना चाहिए. मित्रों, सबको तो नमुश्कार हो गया, ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, तो नमुश्कार आप सब लोगों को. मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं. सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदुलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं, और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अति पिछणों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया, वो भी बिना शर्त, तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीडित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है, वो और मजबूत होगी, और मैं इन इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ, और अजय जी को, बोलना है, अजय जी को, लेकिन पहले इनको हम अप्चारिक रूप से, पहले शामिल करा हैं, ऐसे थोड़े बोलने देंगे, पहले, इदर आज़े हैं, आप सेंटर, यहां, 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 आपका स्वागत है, अरिनी नी ят सानक है, साइगा, साहिए जय लो, कंडरेयो सरी बरिवार में, स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है, यहां, यह भी और रहे हैं? अभी ओर आगे, यह लिद Double आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्यक जी अखले जी परभारी मोहन जी परवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार, खासकर मनेराहुल जी का आवार पटकर करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलाद काम करूँ किसी का हंकार तोरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी कहँचार भार्टी जिंदापार्टी के मजबूत सिपाही के तोर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोईन कर रहे हैं, और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के आइडियोलजी अच्छे है तो उसके आखरी चाह पूछे जाती है, सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं, अपने में जी एक वार पूछा भी नहीं, सिधा सिधा मैंने अकवार्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट काट गया, तो कहीं से नहीं अचित नहीं है, सर. जिसका जनता संवान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी सांती से देगी परवजी ये तीसरा भार्ती जनता पाटी का सितिंसांसत है इसको आपने सामिल के हैं क्या अब भी आपके तरकस्ने कुछ है जो और आने पर आपको रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आजकल साहब 24 गंटे ज कि अगर वो पार्टी डिस्प्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंटी फाइट के लिए चानाव नड़िए पार्टी आपके साथ है इस्थिती पुर्णिया में और पपु यादव को लेकर क्या है अगर आप की प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमति और स्विक्रिति के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा ठीक है तो चार में तो अभी अरतालीस घंटे बाकिए है आजे जी कलाप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उगी कुछ बता दिए अब वो आप ते करें सर सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की रा असन में भी बुला है कि जहां जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जगह हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे है बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश्टी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे नहीं आपको मालूम है चार तारीख अंतिम डेट है आज दो तारीख हो गया है तो हो जाएगा आपके जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया ? ठो गया ? जाई, हाख जाई, जाई जाई संदसरे हो स्दसरे हो स्दसरे हो सुछत्य वर ढौद एब créerा? अब बहुत बढ़ी है तो बड़ी आपको बता दे भारतिये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक काब ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार चारी है तो आपका हम स्वागत करेंगे अपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहां के रादनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझभफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निसाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जोइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्णे किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के पिड़े और जो अथि पिछड़ों की या पिछड़ों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इन्ही शब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को आजया जी को लेकिन पहले इनको हम अप्चारी क्रूप से पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़ी बोलने देंगे पहले है थोड़ी इदर आप इदर आप सेंटर में यह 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 आपका स्वागत है कब एक गृद़ आपका इंदर आप स्वागत पिसे है ओघ था अफिर अपरखनेशियृ आप में सब्सक्राइस टाह्तश्ट पोड़ी है कि लीक सबस्यों के सरे इसरी आप इत इनको घुड़ी थिंदर अव्याहारे न्हीं परक्षे किसा काशिम अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखलेजी परभारी महण जी पवन खिराजी और सिसनेतित का आवार मानिय रहुल जी का आवार पटकर करता हूं कि उन्होंने मुझे मुझे मोका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जुएन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पे मैं दिनलाद काम करूँ। और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है। सिधा मैंने आकवाड टीवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया, तो कहीं से नियाचित नहीं है। सर आप सब समझ रहें ना, सर सब समझ रहें ना, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर, ये चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है, जनता के बल का है। तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा। आप जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगी। प्रावण जी, ये तीसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिं सांसर्थ है, क्या अब भी आपके तरकास में हैं, जो और आने बादेगी, आपको रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे-आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं, जानते ना कौन है साहब जो 24 घंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 घंटे जागते थे, और वो 24 घंटे जाग रहे हैं, इतने ही चिंतित हैं स्थिति असपस्ट करते हैं, आजएटी ने सिंबल दे दिया है, पपू यादब कह रहे हैं, कुनाव लड़ेंगे वो, और अलाकमान का इंजार हैं, क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं, तो उन पे कारवाई होगी, या आप लोगों ने उनको ये कह आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाईकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है, अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी, तो फिर हाईकमान उस पर फैसला लेग तो चार में तो अभी अर्टालिस घंटे बाकी है, आजे जी कलाप राहूल गांधी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पाटी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है कि स सिसी हुए दो दिन हो चुके हैं, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है, तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का, तो वो कब तक हो जाएगा? पहले अंसर कौन करें, उजी कुछ पता दिए. वो आप तेकरी, सर्थ. सर, मानिय राहूल जी से मैं मिला था, दस मिनट की चर्चा हुई थी, तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के विजन को हमको समझाया था, कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही, और मुझे इस बात की प्रसंता रही, कि जो हमारे पिता जी का विजन था, पिता जी भी हमारे बंच में भी बुला है, कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी, सभी जग हम जाती है, जन्गना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी, तो हम करेंगे, तो यह सब चीज अच्छा लगा, और जहां तक यह जो आप बोल है, बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है, तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है, अब अखिलेश जी आप, आपको लगा, भूल जाएंगे, ने, हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे, तो, ने, सीसी हो गया है, और आपको मालूम है, चार तार हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हाथ, हाथ, लाइए, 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 बहुत बड़ी हैं बहुत बड़ी हैं बाजनौ में धनबल नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 85 देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शर्ट कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर रान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूँगा नए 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 आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है बिल्कुल अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्शारिक रूप से पहले शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले हैं। जवेद जी के मेंबर है, है बहुत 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 आदे नहीं? अब आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मनिय परदेशाद्धिक जी अखलेशी परभारी मोहन जी पौवन खिरा जी और सिसने तित का आप हासकर मनिय राहूल जी का आपार पर्कट करता हूं कि उन्होंने मुझे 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 दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोइन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो, कंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पर मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी, पवण खेडा जी और सिस नेतित का अबहर, मानेराहुल जी का अबहर पटकर करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जॉइन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पर मैं दिनलाद काम करूँ किसी का अहंकार तुरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी कहँचार भार्टी जिंदा पार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रेस की ऐडियोलजी अच्छी है तो उसकी आखरीक स्ब पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक वार पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आकवार्ट टीवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अच्छित नहीं है सर आप सब समझ रहें ना सर सब समझ रहें ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी सांती से देगी परवजी यह तीसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिं सांसर है कि अब भी आपके तरकास में कुछ है जो और आने वाएश कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं जानते ना कौन है साहब जो 24 घंटे जाग रहे हैं वो 24 घंटे जाग रहे हैं इतने चिंटित हैं इस्थिती पूर्णिया में और पपू यादव को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परि इसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कलाप राहूल गांधी से मिले कलाप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दि सब्सक्राइब करें भासन में भी बुला है कि जहां जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जन्गना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे है तो ड़ी सीशी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीख अंतिम डेट है आज दो तारीख हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्या सा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया हरा हरा है हाथ लाइए जाओ, तो आज़े मी इसाहतु के लूचित अब करदें लूचितर नहीं मुझाने दिया मुझाने ओफ और जाओ, जाफ करते हैं। तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारती ये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अथनी बात रखी बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 83 देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आज है निशाद को वक्तों चलाएक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेख्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चमपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूंगा ने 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायद की थी तो नमश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है। ये वैसे एबी सी में मलाह समाज से आते हैं। लेकिन ये सभी अति पिछणों की आवाज बिहार में हैं। मैं आजय जी का जो आज कांगरेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त। तो पूरे कॉंग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है बल्कुल अजय जी को लेकिन पहले इनको हम उप्चारिक रूप से पहले शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले हैं फोड़ हैंग प्रड़ इधर आज़ आप फ सेंटर आःएप इस यस यस आपका स्फएगत है पारिवार मैं स्फएगत है यह एकुटून एक जवेगे सीसी के मेंबर हैं जवेगे सीसी के साथ रहे tuh इंद एक परुदे सहरो हुआ जवेगी की थूछी आूगे खाद शटाट इंद एक जया हुआ खड़े होना है आजा हो गया है तैंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें करता हूं कि उन्होंने मुझे मोका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पे मैं दिन लात काम करूँ परभ़ारी महान जी, पोवंघ खिरा जी और स्सनेतित का अवार, खासकर मानेराहुल जी का आवार पटकर करता हूँ, यो उन्होंने मुझे मुझे मोका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग् मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस के अडियोलजी अच्छी को फांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक्षा सब पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं सिधा सिधा आप मैंने अकौर्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से ने अचित नहीं है सब समझ रहे ना सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाव जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है जिसका जंता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुना वही जीतेगा, आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोसल मेडिया को में कमेंट करते हैं और सिना के सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगा आजकल साहेब 24 गंटे जाग रहे हैं जो पहले 18 गंटे जागते थे वो 24 गंटे जाग रहे हैं इतने चिंदित हैं अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाईए चुनाव लड़िए पार्टी आपके साथ है इस्थिती पूर्णिया में और पपू यादब को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा ठीक है तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजए जी कलाप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पाटी में शामिल होने की हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें उजी कुछ बता दिए अब वो आप तेकरी सर्ट सर मान्य राहूल से मैं मिला था कि दस मिनाट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन कोरें को समझाये था कि party आगे क्या विचार कर रही और मुझे वाला समय में जयसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जातिये जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे है तो नहीं CC हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अंतिम डेठ है आज बो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जग्यासा आज खतम होनी चाहिए को लिए लेकश हुग अगया हुगया हुगया हुगयग अगया हुगया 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 हाट, ही नही हाट लगया श豆 Warmth लगया लुगया हाट और سच्छा है कि बालएष्ट आर नहाट थे संदů अ दनी अख्वयाट गयह वर हाट बहुत बड़ी आपको बता दे भारती ये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनौ में धनबल नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर्पुर से सांसत थे, टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 85 देने से पहले आंति मिच्षाप पूछी जाती है मुझसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से अजय दिशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्थ तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशे पीड़े और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लडाई है वो और मस्बूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को लेकिन पहले इनको हम अपचारी क्रूप से पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले इदर आजे आजे आप अप सेंटर आप का स्वागत है अरिन निया समय शाहिए समय है सही है। चलो, कांड़ेश्व भरिवार में स्वागते हैं। स्वागते हैं। तक ये अभी और है? अभी और है। अभी और है। लेलो सुपनोमनूनू जवेजी को लिए। जवेजी CEC के मेंबर हैं। थानस में भाइना, तुम्हें आइना, को जो देहरे हैं, वहाइना वंधाना, वहाइना, भॉट बहुत स्वागाता है, नाइना, खाड़ने हैं ते नहीं नई खाड़ा है? आई आई आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखे मानिय परदेश सद्यख जी अखली परभारी मौहन जी पहण खिरा जी और सिसनेतित का अबहर मानिय रहूल जी का आबहर पटकर्ट करता हूं कि उन्होंने मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पे मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी परवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानेराहुल जी का आवार पटकर करता हूँ कि उन्हें मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंगरेस कैसे मजबूत हो इस पे मैं दिनलाद काम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी कहजार भारती जिंदापार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रिस की आइडियोलजी अची है सर किसी को भांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरी क्छा पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आकवार्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अचित नहीं है सर आप सब समझ रहे ना सर सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करीगी चुनाओ जितेघा अजो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खास कर सोसेल मीडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं घंदे घंदे कॉमेंट करते हैं सबका जबाब जनता देगी सान्ती से देगी कैसे आप रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आज कल साहब चौबिस गंटे जाग रहे हैं, जो पहले अठारा गंटे जागते थे, वो चौबिस गंटे जाग रहे हैं, इतने चिंदत हैं आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है अजाय जी कलाप राहUL गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दे दिया जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी ऐ और एक अक अखलेश जी से सवाल है कि सर सी इसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कॉन करें उजी कुछ बता दिए अब वो आप ते करें सर मानिय राहुल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगर्ना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे सीजी हो गया है और आपको मालूम है चारत चारिक अन्तिम डेठ है आज़ दो तारिक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जुग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया हम लाईए हाठ क्लाई आगें संदेवार बहुत बड़ी है बहुत बड़ी है अज़ाद कर दोड़ी है आप कारवार की शांसट है तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारतिय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी आंसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक काप ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दोशत कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफरपूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूंगा ने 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अतिपिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महत्वपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इन ही शदों के सात ऋचा जी का स्वागत करता हूं और अजय जी को बोला है अजय लेकिन पहले इनको हम उपसारी क्रूप से पहले शामिल कर रहा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले उगए इदे अप है यहाँ तर आप सेंटर मैं यहां, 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 आपका स्वागत है, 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 डियुए है! खड़े होना है आजा हो गया तैंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मनिय परदेश अद्रग जी अखलेज़ी परभारी महन जी पवनखिरा जी और सिसनेत्रित का अभार मानिय राहूल जी का आवार पड़करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी ज्वाइन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कांग्रेस कैसे मजबूत हो उसके में दिननात कम करूँ परभारी मोहन जी प्रवण Kh Messina जी और 6ниट का खासकर मनिराहुल जी का आवार पटकट करता हूं जोन foreign मुझे मौका दिया है पाटी को मझबूत करने के लिए मैं पाटी जोईन कर रहा हूं और पाटी कैसे मझबूत हो कंग्रेस कैसे मझबूत हो उस पे में दिन अत्काम कर गब किसी का अंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपको पहज़ार भारती जिंदा पार्टी के मजबूत सिपाही के तोर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रिस की आइडियोलजी अच्छी को पहांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरी क्छा पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आपको टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अच्छित नहीं है सर सर आप सब समझ रहें ना सर सब समझ रहें ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी. इसरा भार्ती जनता पार्टी का सितिन सांसत है, क्या अब भी आपके तरकस्ने कुछ है, जो और आने बादे आपको रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे-आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं, जानते ना कौ इसरा प्रभारिया गया है, बहुत करना पार्टी को तोड़ते हैं, तो उद्पे कारवाई होगी, या आप लोगों ने उनको यह कह रखा है, जाए चुनाव लड़ेंगे पार्टी पुर्णिया में और पपु यादब को लेकर क्या है? आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है? अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजय जी कला आप राहूल गांदी से मिले कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें जो कुछ बता दिए अब वो आप ते करीज़ा है सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछ लेके थी तो मानिय राहूल जी भी वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो ने सीसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारिक अन्तिम डेट है आज दो तारिक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया हो गया हाथ लाइए हाथ लाइए तो तो बरी खोराब को बता देए भारतिय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये ह कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर पूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 85 देने से पहले अंतिमिच्छा पूछी जाती है उसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपूर से अजय निशाद को वाक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्ने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीड़ित और जो अथि पिछड़ों की और पिछड़ों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इन्ही शब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को बोलना है आजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्चारिक रूप से पहले शामि इतर आजिए जो इस ए शामिय जो अपका स्वागत है अरी नी जी आचारिक रूप स्वागत है थागध रूपिए कुपिए अभी और है आई एल जेले लिला में ब्ड़ी ये जावए जी के खिजावेग्जी सुप्सिए के मेंबर है थाई मेहतुकूनाद में चार्सकारि आणन् सुफसरे प्वरंगा।। बहुत बहुत स्वागा। अब आपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखलेजी परभारी मोहन जी पवन खिराजी और सिसनेतित का अबहर मानिय रहूल जी का अबहर पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मोका दिया है पाटी को मजबूत करने के लिए मैं पाटी जोईन कर रहा हूँ और पाटी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पर मैं दिनलाद काम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है कि मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोईन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रेस की आडियोलजी अची है सब समझ रहे हैं पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज जो यह लोग जो आहंकार फैला रहे हैं खासकर सोसल मीडिया में जो जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे गंदे कमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी. परबन जी, इसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिं सांसर्थ है, इसको आपने सामिल के, क्या अब भी आपके तरकास में कुछ है, जो और आने बाएं? आप रोज तो हम कुछ नकुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे-ागे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब चौरी स्वरिज गंटे जाग रहे हैं. जानते ना कौन है साहब जो चौरी स्वरिज गंटे जाग। जो पहले 18 घंटे जागते थे, और वो 24 घंटे जाग रहे हैं, इतने चिंतिते हैं. आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है? अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी, तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा. तो चार में तो अभी 48 घंटे बाद की हैं. अजय जी कलाप राहूल गांधी से मिले, कलाप राहूल गांधी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है? और एक अखलेश जी से सवाल है, कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है, तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का, तो वो कब तक हो जाएगा? पहले अंसर कौन करें, उभी कुछ बता दिएगा? और आने वाला समय में, जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है, कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी, सभी जातिये जनगना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी, तो हम करेंगे, तो यह सब चीज अच जानते हैं, भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे, तो नई, सीसी हो गया है, और आपको मालूम है, चार तारीख अंतिम डेट है, आज दो तारीख हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए, कि अचन थे कि खती। हो गया, बोरियो महें तो हींड़े, तो है, अगि हाथ, लाइगा, भाइगा तानिवार, स्वालगेrien, निए भागे. बहुत बड़ी आपको बता दे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनौ में धनबल नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से संसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से आज़े देशान को वक्तों चलाएक छोटे से ब्रेक काब ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के रादनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निसाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूँगा नए ने ने आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलिज, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अति पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोला है अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्शारी क्रूप से पहले शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे फोड़े इधर अजय आप सेंटर नहीं यह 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 आपका स्वागत है अरी नहीं यह संगे आई जो लो कांग्रेस अरिवार में स्वागत है पाँ कि अबी ओर आइ आपयोा है और लो जो अख б बहुत बहुत स्वागत है थाँ गाँ नग्द में साथ रहा है । पीच में आवा जैने रहा है। कड़े ओना है। खाडे होला है। आजा हो आना है। यहाँ हो गया। अब आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें अब आप अब आप आप करता हूं कि उल्होंने मुझे मोंका दिया है पाटी को मजबूत करने के लिए मैं पाटी जोइन कर रहा हूं और पाटी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस के से मजबूत हो उस पे मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानीराहुल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करनी के लिए मैं पार्टी ज्वाइन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो उस पे मैं दिनलाद काम करूँ कि अब लुग किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ संबान हमको वापिस बाना है रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस का इडियोलजी अच्छी को पहांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक पर पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आकवार्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट काट गया तो कहीं से नहीं अचित नहीं है सर आप सब समझ रहें ना सर सब समझ रहें ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बलका है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहा हैं खास कर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी प्रावन जी, ये पीसरा भार्ती जन्ता पार्टी का सितिन सांसथ है, वो आपने सामिल के है, क्या अब भी आपके तरकास में कुछ है, जो और आने बादे हैं, आपको रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आ सवाल सर्फ है, पुर्णिया को लेखिए, इस्थिती असपस्ट करते हैं, आर्जेटी ने सिंबल दे दिया है, पपु यादब कह रहे हैं, कुनाव लड़ेंगे वो, और आलाकमान का इंजार हो, क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं, तो उन पे अगर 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 ऐसी परिस्थिती आएगी, तो फिर हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है? अगर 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 ऐसी परिस्थिती आएगी, तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा, ठीक है? तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी हैं अगर अगर शर्थिती आजयी आप राहूल गांदी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिये? जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी? क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी और एक अखले जी से सवाल है कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके वो आप ते करिए सब्सक्राइब। सब्सक्राइब। तो घर तक जाके पूछेंगे। तो नई सिसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारिख अंतिम डेठ है। आज दो तारिख हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए। की किन अायब गाला्यव जे जब कर से लाइब। बहुत बड़ी तो बड़ी आपको बता दे भारती ये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनौ में धनबल नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शर्ट कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर रान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगतार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगतार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूँगा नए ने ने आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछणों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्ने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अति पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है अजय जी को लिकिन पहले इनको हम अपचारी क्रूप से अचह पहले शामिल करा आएं है से थोड़ी बोलने देंगे पहले है थोड़ए इधर रचारी अपचारा रिल्या यह जी का आपका स्वागत है 请τε अब्लिने हैं पिर दिज्ट करने में करोया है। अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्यक जी, अखलेजी, परभारी मोहन जी, पवन खिराजी और सिसनेतित का आवार, मानिय राहूल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पर मैं दिनलाथ काम करूँ, परभारी मोहन जी, पवन खिराजी और सिसनेतित का आवार, मानिय राहूल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत क करने के लिए मैं पार्टी ज्वाइन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पर मैं दिन लात कम करूँ हूँ कि किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के आडियोलजी अच्छी को फांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरी आफार मां टिकट काच रहे हैं आपने मुझे एक वार पूछा वी नहीं तो सब समझ रहें सर सब समझ रहें न पार्ती में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ फाव जो है धनबल वाहुबल का नहीं है, जनता के बल का है, जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाव också जी जितेगा, आज यह लोग जो अहंकार फैला रहें हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगी आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे-ागे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है आजकल साहब 24 गंटे जाग रहे हैं, जानते ना कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 गंटे जागते थे और 24 गंटे जाग रहे हैं, इतने चिंतित हैं सवाल सर्फ है, पुर्णिया कुछ है, इस्थिती असपस्ट करते हैं, आज लेटी ने सिंबल दे दिया है, पपु यादब कह रहे हैं, चुनाव लड़ेंगे वो, और अलाकमान का इंजार हैं, क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं, तो उन पे कारवाई होगी, या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है, कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाहिए चुनाव लड़ेंगे पार्टी आपके साथ है, इस्थिती पुर्णिया में और पपु यादब को लेकर क्या है, आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है, अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी, तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा, ठीक है, तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है, हाजे जी, कला आप राहुल गांधी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लटने की भी हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है, कि सर, सी सी हुए दो दिन हो चुके हैं, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उपी कुछ बता दिए अब वो आप ते करें सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के विजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का विजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जातिये जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो ने सी सी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अंतिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया साइए हाथ लाइए साथ लाइए दने बाद सान्यवाद स्वाद आप बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ने ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी खबर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर पूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपर पूर से आजय निशाद को वक्तों चलाएक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहां के रादनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाज़पा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाज़पा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, नए ने ने आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायद की थी तो नमश्कार आप सब लोगों को मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिताजी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अतिपिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्सारिक रूप से पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़े बोलने देंगे यह हैराब पहले इस थोड़े इस थोड़े इदर राजिया अप्सेंटर नहीं यह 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 मैं आपका स्वागत है और नीट यह सभी यह सभीकर धर मैं स्वागत तब हुआ सकते हैं, तक एक यावी और एए? खड़े होना है आजा हो गया तैंक यू आई आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेशद्द्धिक जी अखली परभारी महनजी परवनखिरा जी और शिसने तित का आवर, मानिय राहूल जी का आवर पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है पार्टी को मजभूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजभूत हो कॉंग्रेस कैसे मजभूत हो मैं दिनलाथ काम करूँ परभारी मौहन जी परवन खेला जी और सिसनेतित का अबहर खासकर मनेराहुल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, जोनोंने मुझे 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 परजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस के आडियोलजी एक चिसी को भासी की भी सजा होती है तो उसकी सब समझ रहे हैं पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा और जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे गंदे कोमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी. परबन जी, इसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिन सांसर्थ है, वो आपने सामिल के है, क्या अब भी आपके तर्कस्ने कुछ है, जो और आने बादे हैं? आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 गंटे जाग रहे हैं, जानते ना कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 गंटे जागते थे, और वो 24 गंटे जाग रहे हैं, इतने च आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है, अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी, तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा, ठीक है, तो चार में तो अभी 48 घंटे बागी है, आजे जी कल आप राहूल गांदी से मिले, कल आप राहूल गांदी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है, कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें जो कुछ बता दिए अब वो आप ते करें सर सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की रा में भी बोला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जन्गना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं भूलेंगे भी तो इघर तक जा के पूछेंगे. CC हो गया है और आपको मालूम है चार तारिक अन्तिम डेट है, आज 108 हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिगक्यासदा आज खतम होनी चाहिए. ओ गया हो गया हो गया. एंषाइब और बेसे नहीं होटी कि हैं, आजी हाइब, आजी हाइब, है थाइब, दुछ醉 भूट, गूट परदेश, श्यूट, परदेश, भूट बहूट परदेश नहीं है, स्टानि चुर्णी, भूट परदेश, जग जग चैनल फबने शूर शायद हैं, चैनल तो बड़ी ख़बर आपको बता दें भारती ये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर पूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अं जे निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर रान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफरपूर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जनता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा नए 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 आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछणों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोला है विता है लेकिन पहले इनको हम उप्तारी क्रूप से पहले शामिल करा है अई से थोड़ी बोलने देंगे पहले है भूद कि इदर आजे है आप इधर आजे हैं आप कि आपका स्वागत है zwr…valayär…. जावेट जी अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मनिय परदेशाद्यक जी अख्लेजी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिसनेतित का अबहर मात खार मनिय राहुल जी का आबहर पटकर्ट करता हूं कि उन्होंने मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के बिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कांग्रेस कैसे मजबूत हो इसमें डीनात कम करूँ परभारी मौण जी, परवन खिरा जी और सिसने तिक का आवार मानेराहुल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोईन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस की ऐडियोलजी सर्क किसी को भासी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक चाह पूछे ज सब समझ रहें ना साब समझ रहें न सब समझ रहें न पार्टे में हमार्वाहकार से नहीं चलता है यह चुनाओ जो है धनबल वहुल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुना वही जीतेगा. आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सब का जवाब जनता दे कर रहे हैं आगे आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल साहीब 24 गंटे जाग रहे हैं ह। जानते माइन साहीव क्यों है जो पहले 18 गंटे जागते थे वो 24 गंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं सब्सक्राइब ने सिंबल दे दिया है पपु यादब करें चुनाओ लडएंगे वो और अलाकमान का इंजार है क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंट्ली फाइट के कि आप जाहिए चुनाओ नर ये पार्टी आपके साथ है इस्थिति पूर्णिया में और पपु यादब को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विकृति के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिति आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के ऐलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उपी कुछ बता दिए सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे पंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछ लेके थी तो मानिय राहूल जी भी वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जगह हम जाती है जंगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा अजर नहीं की जाती। अब अखmuş जरी आप को लगा बोल चांगे-इस अच्छा नहीं हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाकर पूछेंगे tu. नइ सी सी हो गया है और आपको मालूम है चार तारिक अन्तिम डेट है, आज दो तारीक हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया, हो गया लाइए हाथ लाइए जन्यवाद तो बड़ी आपको बता दे, भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है, आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता, जनता जबाब देगी, आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी, बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता, मुझपरपुर से सांसत थे, टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्हों ने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अन्ति मिच्छा पूछी जाती है, उसे पूछा तक नहीं गया, टिकेट कार्ट दिया गया और अब और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है, मुझपरपुर से अजय निशान को, वक्तो चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है आपका हम स्वागत करेंगे, आपचारिक रूप से, लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा, कि अजय निशाद जी के विशे में, वहाँ के रादनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है, मुझभफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निसाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है, तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का, वो उनके वज़े से हुआ, और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते, 2019 का चुनाओ जीते, उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे, इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया, और ये भी थे जरूर वहां, लेकिन घूटन में ही रहते थे, कई बार बात होती थी, इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इन के आने से, पुरा मुझभफरपूर के इलाके में, दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में, ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा, बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे, निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद. एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें, कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए, हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूंगा, ने, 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 आपको बोलना चाहिए. मित्रों, सबको तो नमुश्कार हो गया, ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, तो नमुश्कार आप सब लोगों को. मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं. सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछलों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछलों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं, और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अति पिछलों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया, वो भी बिना शर्त, तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित, पीडित, और जो अथ पिछलों की और पिछलों की जो लगों के साथ, आजय जी का स्वागत करता हूँ, और अजय जी को बोलना है? बिल्कुल अजय जी को लेकिन पहले इनको हम आपचारी क्रूप से, पहले शामिल करा हैं यह थोड़ी बोलने देंगे पहले हैं थोड़ी है इधर अजय अजय आप का स्वागत है हुआ है एक जावेज जी की मेंबर है बाट बाहत को लात आख तुरी आख भाल एक अचा पूहां नहीं थी जो भाले हैं। वहत बहुत स्वागत टाशित । आपका स्वागत है, अब आप अपने विचार सब के सामने रखें जुआ मोगा दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जॉइन कर रही हूँ, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इसके में दीन रखें काम कर दो. परभारी महांजी, पवण खिरा जी और सिसनेतित का अवहर, चासकर मनीरा अवार पटकर करता हूँ, जिजुने मुझे मुझे मूका दिया है, पाटी को मजबूत करने के लिए मैं पाटी जोईन कर रहा हूँ, और पाटी कैसे मजबूत हो, कैसे मजबूत हो, आज आप कॉंग्रिस ज्ञान कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वजा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रिस के इडियोलोजी आपसी के भी सजा होती है तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट कात रहे हैं, अपने में जी एक वार पूछा भी नहीं, सिधा मने आकवार्ण टीवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया, तो कहीं से नियाचित नहीं है, सरु。 सर आप सब समझ रहें, पाटी में अहंकार से नहीं चलता है, सर यह चुनाव जो है धनबल वाहूबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जंता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी चुनाव वही जिते गा आज ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खास कर सोचल मीडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सब का जबाब जनता देगी सांती से देगी आज को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल साहब जानते ना कौन है साइब जो 24 गंटे जाग रहे हैं जो पहले 18 गंटे जागते थे यह वो 24 गंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं सब्सक्राइब करते हैं कि अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट की आप जाहिए चुनाव लड़ेंगे वो और आलाकमान का इंजार है उनको क्या अगर वो पार्टी डिस अगर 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 आएगी तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजय जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिया जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें जो भी कुछ बता दिए अब वो आप तेकरी से अब शर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता र हम जाती है जन गना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो इस अब की चर्चा नहीं की ज जाएगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाकर पूछेंगे तो ने CEC हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अंतिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहीए कोई हैंगे हैंगे बारी हुगाद है और एक सरह करेंगे फिए जारी हैंगे सेंगे राइगेंक है। तो बड़ी खोर आपको बता दे भारतिये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय न तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफर पूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जनता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूंगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिटा जी चार बार और दो बार ये संससदस से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी अंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछलों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अतिपिषणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महत्वपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिषणों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीड़ित और जो अथ पिछड़ों की और पिछड़ों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है अजय जी को लेकिन पहले हिनको हम अपचारी क्रूप से पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़ी बोलने देंगे पहले है थोड़ी इदर आज़े आज़े आप इस आप सेंटर आप का स्वागत है अरी नहीं नहीं आज़ेगा साहिए को अरे सूरिवार में स्वागत है थे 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 थाज़े जबेगी को le Fazator ndra शकार शब्वाल में स्वागत है को अच्छा पनाह सुटर शब्वत बहुटर खड़े होना है आजा हो गया तैंक यू आई हाद आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेशाद्यग जी अखलेज जी परभारी मोहन जी पावन खिरा जी और सिसनेतित का अबहार मानिय राहूल जी का अबहार पटकरता हूं कि उन्होंने मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोई कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो कंग्रेस कैसे मजबूत हो अब इसपे मैं दिन लाट कम करो परभारी महन जी, पवन खेडा जी और सिसनेतित का आवार, मानेराहुल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो तो उसके में दिरनात कम करूँगा। सर मेरा तिकट काट रहा हैं आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं। सिधा सिधा मैंने आकवार्ड टीवी में देखा कि मेरा तिकट कट गया। तो कहीं से नहीं अचित नहीं है सर। सर आप सब समझ रहें ना। सर सब समझ रहें ना। पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर। ये चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है। जनता के बल का है। तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी। चुनाव वही जीतेगा और जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खास कर सोसल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सब का जवाब जनता देगी सांती से देगी अब भी आपके तरकस्त है जो और आने बारे आप रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल साहब चौबिस घंटे जाग रहे हैं जानते ना कौन है साहब जो चौबिस घंटे जाग रहे हैं जो पहले अठारा गंटे जागते थे और वो 24 गंटे जाग रहे हैं इतने चिंते थे हैं कि अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा ठीक है तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजय जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिये जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें जो कुछ बता दिए अब वो आप ते करिए सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की रा में भी बोला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड हथाराँ जाते हैं भूलेंगे बितो घर तक जाकर पूछेंगे तो नहीं सीसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारिक अंतिम डेठ है आज दो तारिक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जग्यासा आज खatm होनी चाहिए कि अगह पो हं बेता एक में इंच कोगया ? कोगया ओगया Keep this -ढी 98 कोगया? झाइ सब्सक्तर नाह राग máh जननेवाद कोगया है बहुत बढ़ी आपको बता दे भारतिये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है उसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दोशत कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रेलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जोइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है बल्कुल अजय जी को लेकिन पहले इनको हम उप्चारिक रूप से अच्छा पहले शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे के पहली है इद़ गढगीं? आप इदर? आप सेंटर है? यहाँ, यहाँ आप का सवागत है पाइख finals जो डे मत्क पार्दी थर्यों всегда सवागत है यहाँ दर क्यों now अभी होर रहे? अभी और? आई लेलुूुूूूूू। जावेट जी कुछू। जावेट जी चैसी के मेंबर हैं। मेहतोपून आद्धू। जारे भाव लेंगे साथ। हाँ। जा जी आनाश्वाइट सब्सक्चित्परांगा वरुट्थ बहुत बहुत स्वागत है अरे बीच में आवा तैनि आए ये खड़े होना है आजा हो गया तैंक यू आई आई आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेशाद्धिक जी अखलेजी परभारी मोहन जी पवन खिराजी और सिसनेत्रित का अवार मानिय राहुल जी का अवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पर मैं दिनलात काम करूँ किसी का हंकार तुरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जोईन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट दिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस की आडियोलजी अच्छी को पहांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक वार पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने अक्वार्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अच्छीत नहीं है ज़िए से सब समझ रहें ना सब समझ रहें पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा. और जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोसल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता दे कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज-कल आज-कल साहें 20 गंटे जागरें है कि जानते ना कौन है साहेब जो 24 गंटे जागरें जो पहले 18 गंटे जागते थे और वो चौबिस घंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं इस्थिति पूर्णिया में और पपू यादव को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस् अफिक्षिया इसे तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजय जी कलाप रहूल गांधी से मिले कलाप रहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिया जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी और चुनाव लड़ने की हरी जंडी दिया और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें उपी कुछ बता दिए अब आप तेकरिए सर सर मान्य राहल जी से मैं मिला था 10 मिनाट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की परसंता रही कि जो हमारे पिता-जी का वीजन था पिता-जी भी हमारे बन्चित समाज की में भी बोला है कि जहां जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े पूछेंगे तो यह सीसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारिख क defence अंतिम डेट है आज दो तारिख हो गया है तो भो जाएगा आपकी जिग्या से आज खतम होनी चाहिए शजए अब बाग डोगेप्ड़ एंड तारिक जिर्च आपक्षाई एंड आपक्षाई में संग्यक्षण उग्यागोग यहागोग कर दोड़ी झाले दिख थाई देयो टूस्ट के लिगेख प्षाई सब्सक्तित है क्षाई प्ड़िकली गजए्ट रदेश टारिक्षाम बहुत बड़ी आपको बता दें भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और आजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 87 देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आज है निशाद को वक्तों चलाएक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेख्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की इन ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफर पूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूंगा ने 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिताजी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलिज, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अतिपिशणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है। ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिशणों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्ने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़े और जो अथि पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ आज एजाए जी को बोला जाए आजाए जी को लेकिन पहले हैं को हम अप्सारी क्रेच को से अचा पहले शामिल कि एसे थोड़ी बोल ने देंगे पहले है इदेर है इन एक झालम तो इह आप का स्वागत है अरे नःनिया शब्स सब्सक्राइब एक जावेजी को जावेजी सी सी के मेंबर है नहीं पहत बहुत सब्सक्राइब खड़े होना है आज आज आए हो गया तैंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखले जी परभारी मोहन जी पावन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूँ यू ने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पावन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूँ यू ने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जॉइन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो उसके मैं दिनलात काम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रेस जॉइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रेस के आडियोलजी अच्छी को पहांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरी तौर आप पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने मेंजी एक पर पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आकवार्ण टीवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अचित नहीं है सर सर अब सब समझ रहें ना सर सब समझ रहें ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बलका है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुना वही जीतेगा, आज ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सब का जवाब जन कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे आगे देखिय बहुत कुछ होने वाला है आजकल और साहबvant चाभीज कंटे जाग रहे हैं इस जांते ना मना करें जो पहले 18 घंटे जागते थे झांथ है वह चाभीज कंटे जाग रहे है इतने चिंदतink प्रभादिया बहुत है तो अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाहिए चुनाव लड़ेंगे वो और अलाकमान का इंजार हैं को क्या अगर वो पार्टी ड हो याद अपको लिकार क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो यग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझोता हुआ है उस पर हाईकमान का कि सहमति आए अस्विकृति के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिति आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांधी से मिले कला आप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उप्रूश पूछ बता दिए अब वो आप तेकरी सर सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के विजन को आपको समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का विजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जन्गना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल जाएंगे अदे हम जानते हैं भूलेंगे भी ने घर तक जाके पूछेंगे तो नहीं सी हो गया है और आपको मालूम है 5 अंतिम डेड़ है आज 2 तारीक हो गया है तो फोह जाएगा आपकी जग्यासा आज खतम होनी चाहिए कि हो गया हो गया हो गया आहात हाँ। देए हाँ. छाइए हाँ. भी जाए दॉर्ण। जान्यवाद. बज्डागे था.. वाहत बड़ी है। बुझाली है। जान थे जान क्टके तॉर्ण। कटक्सक्ता क्टक्टी आपने ग्वाईट किया है। तो बड़ी ख़बर आपको बता दें भारती ये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर पूर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अं जय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शर्ट कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर रान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफरपूर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जनता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा नए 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 आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाच से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछणों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है लेकिन पहले इनको हम अप्चारी क्रूप से अचा पहले शामिल करा है इसे थोड़ी बोलने देंगे पहले थोड़े इदर आजे आजे आप अप सेंटर आप का स्वागत है करा करेंskा... तेट जॹलोग जुवेश्यम्न को होगा ते Hm… आजवयदे जूवेदे शीलनें। मेंबर है। तुम नहीं? आअ जिए जिए रहीगिने तयाप मेखिज जाए नाया ha? जिए आनार छेकर भूरंगावन वह बहुत वहादा अडरी से जाए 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 घरे जाए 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 आपका स्वागत है, अब आप अपने विचार सब के सामने रखें. पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इसके मैं दिनलाद काम करूँ. पार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी, आज आप कॉंग्रेस जोईन कर रहे हैं, और इस वक्त कर रहे हैं, जब आपको टिकट डिनाए हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के आडियोलजी है? जिसकी को भांसी की भी सजा होती है, तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है. पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है, सर. ये चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है, जनता के बल का है. तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा. आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोसल मीडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी. प्रवजी, ये तीसरा भार्ती जनता पाटी का सिथिं सांसत है, जिसको आपने सामिल के, क्या अब भी आपके तरकस्ने हैं, जो और आने बादेगी? क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं, तो उन पे कारवाई होगी, या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है, कि फ्रेंटी फाइट के लिए जाहिए, जाहिए जाहिए पार्टी आपके साथ है, इस्थिती पुर्णिया में और पपु यादव को लेकर क्य आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाईकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है, अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी, तो फिर हाईकमान उस पर फैसला लेग तो चार में तो अभी 48 घंटे बागी है, आजय जी कलाप राहूल गांदी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है, कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है, तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का, तो वो कब तक हो जाएगा? पहले अंसर कौन करें, उपी कुछ बता दिएगा. अब वो आप ते करीज़ है. सर, मानिय राहूल जी से मैं मिला था, दस मिनट की चर्चा होई थी, तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था, कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही, और मुझे इस बात की परसंता रही, कि जो हमारे पिता जी का वीजन था, पिता जी भी हमारे बंचित स समाज की राजनीती करते थे, जो सबसे दवे कुछले के थी, तो मानिय राहूल जी भी आप उहीं कर रहे हैं, और आने बाला समय में, जशा कि उन्होंने सभी भासन में भी बोला है, कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी, सभी जग हम जातिये जन गरना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी, तो हम करेंगे, तो यह सब चीज अच्छा लगा, और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं, बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है, तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है, अब अखिलेश हो गया है, और आपको मालूम है, 4 तारीक अंतिम डेठ है, आज 2 तारीक हो गया है, तो हो जाएगा, आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए, हो गया? हो गया, हो गया. तो बड़ी खोर आपको बता दे भारतिय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अन्ति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेख्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा, बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जनता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें, कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, ने, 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों, सबको तो नमुश्कार हो गया, ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, नमुश्कार आप सब लोगों को, मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिताजी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदुलन के, और दलित, शोशित, पीडित, और अतिपिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अतिपिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं, और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अतिपिछणों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्णे किया, वो भी बिना शर्त, तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीडित और जो अतिपिछणों की और प करता हूँ और अजै जी को बोला है लिकिन पहले इनको हम अप्शारी क्रूप से अच्छा पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़े बोलने देंगे पहले इधर आजिए आप अच्छा उप का स्वागत है इस ये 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 आप का स्वागत है स्थिर्ट परिवार मोड़ाता ताय क्यों बद्धिक करें लुद कि अबी ओर है अबी आई आई लिल सुपाँ जावेजिग को यह दिल जावेजिग जावेजजी के मेंशी के मेंबर है त्विड अप्टोपनातु अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्यख जी, अखलेश जी, परभारी मोहन जी, पवन खेरा जी और सिसनेतित का आवार, खासकर मानिय राहूल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, कि उन्होंने मुझे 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 मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोईन क कर रहा हूँ, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिन लात काम करूँ, परभारी मोहन जी, पवन खेरा जी और सिसनेतित का आवार, खासकर मानिय राहूल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया ह पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिन लात काम करूँ, इस भी किसी का हंकार तोरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है, जब तो आपनी कर रहे हैं, जब आपको टिकट देनाए हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस की आइडियोलजी अच्छी है, तो किसी को भांसी की भी सजा होती है, तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है, सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं, आपने में कि एक पर पूछा भी नहीं, सिधा सिधा मैंने आपको टिवी में देखा कि मेरा टिकट काट गया, तो कहीं से नहीं अचित नहीं है, सर, अप सब समझ रहे हैं, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है, सर, यह चुनाओ जो है धनबल बहुबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा, और जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, रूजस तो हम कुछ नकुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे-ागे देखिए बहुत कुछ होने वाला है । आजकल साहप 24 जंते जाग रहे है। जानते ना कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं जो पहले 18 गंटे जागते थे और वो 24 गंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं सब्सक्राइब पॉर्णिया को तोरते हैं तो उन पर कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंड़ी फाइट के भी आप जाईए जाईए लड़ेंगे आप लड़ेंगे वो और आलाकमान का इंचार है उनको क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लीन को आपकी प्रश्न बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विकृती के बाद होता है, ठीक है? अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी, तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा, ठीक है? तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी हैं, आजए जी कला आप राहूल गांदी से मिले, कला प राहूल गांदी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है, तीनों सीटों पर कैंडिडेट के ऐलान का, तो वो कब तक हो कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही है, और मुझे इस बात की प्रसंता रही, कि जो हमारे पिता जी का वीजन था, पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे, जो सब से दवे कुछले के थी, तो मानिय राहुल जी भी कर रहे हैं, और आने वाला समय में, ज सब चीज अच्छा लगा, और जहां तक ये जो आप बोल रहे हैं, बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है, तो ये सब की चर्चा नहीं की जाती है, अब अखिलेश जी आप, आपको लगा भूल जाएंगे, ने, ने, हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो घर तक जाके पू हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्या साज खतम होनी चाहिए, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हाथ, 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 लाइगे, दन्यवाद, अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है, और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता, जनता जबाब देगी, अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी, बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता, मुझपरपुर से सांसत थे, टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे, और उन्होंने ये भी कहा कि 85 देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है, मुझसे पूछा तक नहीं गया, टिकेट कार्ट दिया गया, और अब कॉंग्रेस के साथ, और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है, मुझपरपुर से अजय निशाद को. वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है. अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में, वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दोशप्त कहें. मित्रों आप सभी को मालूम है, मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे, और EBC की आज बात जो सुरू हुई है, तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिति में, जो रिलिवेंस हुआ EBC का, वो उनके वज़े से हुआ, और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते, 2019 का चुनाओ जीते, उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे, इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया, और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे, कई बार बात होती थी, इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में, दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में, ना बल ईबी सी भोट हमलों के तरफ हाएगा, बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के, पार्टी जोइन करें, कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, नए ने ने आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमस्कार हो गया ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, तो नमस्कार आप सब लोगों को, मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के, और दलित, शोशित, पीडित, और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने क किया, वो भी बिना शर्त, तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित, पीडित और जो अथि पिछडों की और पिछडों की जो लडाई है, वो और म मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ, और अजय जी को, बोलना है, अजय जी को, लेकिन पहले इनको हम अप्चारी क्रूप से, पहले शामिल कर रहा है, ऐसे थोड़े बोलने देंगे, पहले, इदर आज़े हैं, आप सेंटर, यहाँ, यहाँ, यहाँ आपका स्वागत है स्वागत है, अरिनी नी मैं सामै, समय मैं सामैं शाम स्वागत है, जलो, ao कॐ अभी और हैं, अभी और है, अभी और है? यह जही जो. लियो सब्सुल्यलू समें. छावैज्जी सीसी के मेंबर हैं. करने बहुत बहुत स्वाहता है आई आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखे मानियर परदेश सद्धिक जी अखले जी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानियराहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी ज्वाइन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कौंग्रेस कैसे मजबूत हो इसके मैं दीनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी प्부वन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानियराहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मोगा दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कौंग्रेश कैसे मजबूत हो इस पर मैं दिन लाद काम करोगा अधर किसी का हंकार तुरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी कहजार भारती जंदा पार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रिस की आइडियोलजी अच्छी को फांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है सब मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं सर आप सब समझ रहे ना सर सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा और जो यह लोग जनता जएगी, सांती से देगी. परबन जी, ये इसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिंग सांसत है, इसको आपने सामिल के, क्या अब भी आपके तरकस्ने कुछ है, जो और आने बारे हैं? आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 गंटे जाग रहे हैं, जानते ना कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 गंटे जागते थे, और वो 24 गंटे जाग रहे हैं, इतने च सिंबल दे दिया है पपू यादव करें तुनाव लड़ेंगे वो और अला कमान का इंजा रहे हूं को क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाएं तुन नारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा ठीक है तो चार में तो अभी 48 घंटे बागी है आजे जी कलाप राहूल गांधी से मिले कलाप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दि पर विजन को सम्झाया था की पार्टी आगे क्या विचार कर रही है और बुझे इस बात की प्रसंदा रही कि जो हमारे पिता जी का विजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप हुई है और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी सभी जग हम जातिये जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लग और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जागे पूछेंगे ने शीसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अन्तिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया हाथ लगे हाथ टन्यवाद तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है उसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से आजय निशाद क वक्तों चलाएक छोटे से ब्रेक काब ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ में आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफर पूर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूंगा ने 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिताजी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अतिपिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिछडों की आवाज बिहार में है मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीड़ित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्सारिक रूप से पहले शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे दाए है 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 हाँ आप सेंटर निया यह सपा अपका स्वागत है करदे तरहिए, रई नहीं नहीं है। कर दूंडे नहीं है, स्वागत है। थैंक जिए अभी ओर है। अभी ओर है। है लेलु कुनों बूदू एक जवेजी के cac-Cec के मेंबर है। पहुत बहुत है कि आरे धी कि एक है। आई, आपका स्वागत है, अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेशद्यग जी, अखलेश परभारी महांजी, पवन खिराजी और सिसनेतित का आवार, मानिय रहूल जी का आवार पटकट करता हूं, क्युन्होंने मुझे मुझे दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोइन कर रहा हूं, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पे मैं दिन लात काम करूँ। मजबूत सिपाही के तौर पर थी, आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं, और इस वक्त कर रहे हैं, जब आपको टिकट डिनाय हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के आडियोलजी अच्छी है? कि मेरा टिकट कट गया, तो कहीं से निया अचित नहीं है, सर। सर आप सब समझ रहे हैं, सर सब समझ रहे हैं, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है, सर, यह चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा, आप जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगी, प्रमद जी, ये पिसरा भार्ती जनता पार्टी का सितिंग सांसर्थ है, क्या अब भी आपके तरकास में कुछ है, जो और आने बादेगी, आपको रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे-आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 जाग रहे हैं, जानते न कौन है साहब जो 24 घंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 घंटे जागते थे, और वो 24 घंटे जाग रहे हैं, इतने चिंदेते हैं या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंट्ली फाइट के भी आप जाएगे चलाओनार ये पार्टी आपके साथ है, इस्थिती पुर्णिया में और पपू यादब को लेकर क्या है? आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है? अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी, तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेग तो चार में तो अभी 48 घंटे बागी है, आजै जी कला आप राहूल गांदी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी है, क्या चुनाव लड़ने की हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है, कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उजी कुछ बता दिए वो आप ते करें सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जन्गना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल दाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो ने सी सी हो गया है और आपको मालूम है चार तारिक अंतिम डेट है आज दो तारिक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया हो गया जाइए हाथ जाइए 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 जन्यवाद जवाद आप बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपर्पुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि फासी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपर्पुर से आजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहां के रादनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगरह करूँगा नए ने ने आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलिज, शोशित, पीडित और अति पिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछणों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजया जी का स्वागत करता हूँ और अजया जी को बोला है बल्कुल अजया जी को लेकिन पहले इनको हम अप्षारिक रूप से पहले शामिल कराया है ऐसे फौड़े बोलने देंगे मारे फिरा कैसेटिजलगग स्वयाइब इस दो प्रिटरभ इप्री निए अब ऑर ने स्वयाइश हिए अबने ज्यार प्रिटर कि दूझनी किनकर प्रिटरIVार कहल कर दो डूझने एडू प्रिया सूल दूब जवेश है जवेश जी ह surge खार समय है pagुड़ी सबकोर अपर हाथ मैं एक अनुछ आप्गा, ये क्यम वारिकी कोनम है तो कि अजने है इसञाल म आपा क्वालった इस जडिक सुटस्यान है खाले ओना है आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखे मानियर परदेशद्यक जी, आख लेज परभारी महंच जी, पवन खिरा जी और सिस नेतित का आव भार मानेराहूल जी का आवार परक्रत अपकरता हूँ क्योंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जॉवाइन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलाद काम करूँ। और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस पाना है। सिधा सिधा मैंने आकवाण टीवी में देखा कि मेरा टिकेट कट गया, तो कहीं से नियाचित नहीं है। पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है। ये चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है, जनता के बल का है। तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा। आज जो ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोचल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी। परवजी, ये तीसरा भार्ती जनता पाटी का सितिन सांसथ है, जिसको आपने सामिल के, क्या अब भी आपके तरकास में कुछ हैं, जो और आने बादेगी। आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहब 24 गंटे जाग रहे हैं, जानते न कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 गंटे जागते थे आवो 24 गंटे जाग रहे हैं, इतने चि आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है, ठीक है, अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी, तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा, ठीक है, तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है, आजे जी कलाप राहूल गांधी से मिले, कलाप राहूल गांधी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिये, जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है, और एक अखलेश जी से सवाल है, कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उपी कुछ बता दिए अब वो आप ते करीज़ है सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे पंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाकर पूछेंगे और आपको माख्यों है चार तरीक अंतिम डेट है आज दो तरीक हो गया है तो ब्ढोल जाईगा आपकी जिग्यासा compost आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हैं लाए हागहा या जानेवार स्वाइगा थे आप बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बढ़ी ख़वर आपको बता दें भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 85 देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है मुझसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से आज़े निशाद को वक्तो चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्तुबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ वाए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना किवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा, बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूंगा, नए ने ने आपको बोलना चाहिए मित्रों, सबको तो नमश्कार हो गया, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, नमश्कार आप सब लोगों को, मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के, और दलिद, शोशित, पीडिद, और अतिपिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उन्ही के नक्षिय कदम पर अतिपिछणों की आवाज क वो हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीड़ित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को बोलना गिर उतर ऐड़ा आपका स्वागत है संवागत है कांड़ी अटरु और में स्वागत है स्वागत है थो कि अभी और है अभी और है अभी है एक जवेजी के मेंबर है। अब आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखले जी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानिय रहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्हेंने मुझे मुझे मोका दिया है, परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानिय रहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्हों ने मुझे मौका दिया है के लिए को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोइन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो कंग्रेस कैसे मजबूत हो उस पर मैं दिननात कम करूँ कुछी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाई हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस के आडियोलजी स mystery को पासि की भी सजा होती है तो उसके आखिरीक्छा पूछे जाती है जचैनल मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में रभाड पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैने आपकॉनद टिवी मैं देखा कि मेरा टिकट काट गए तो कहीं से नेरी अचित नहीं है सब सब समझ रहे न… पाठी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओности un fırछ नहीं है यह जन्ता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आग जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर social media में जो जो भी comment करते हैं गंदे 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 comment करते हैं सब का जवाब जनता देगी सांती से देगी इसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिंग सांसर है कि आप आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे-ागे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल आज कल साहब 24 गंटे जाग रहे हैं जानते न क कौन है साहब जो 24 गंटे जाग रहे हैं जो पहले 18 गंटे जागते थे या वो 24 गंटे जाग रहे हैं इतने चिंद्देते हैं इसलिए प्रकाजी से जागे जाए हैं और अलाकमान का इंजार हैं क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाहिए चुनाव लड़ेंगे और आपके स्थिती पूर्णिया में और पपू यादव को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाईकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस् तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजय जी कलाप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जन्डी दे दिये जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जन्डी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जन्डी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी ह हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा सर मानिय राहुल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के विजन को अब को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का विजन था पिता जी भी हमारे बंचित आज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहुल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जातिये जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है अब अखिलेश जी आप यह आपको लगा भूल अब कि ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाकर पूछेंगे लाई, CC हो गया है, और आपको मालूम है, 4 तारीक अंतिम डेट है, आज 2 तारीक हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया, हो गया बहुत पड़ी है। थान्यवार में पूपार्णीजाए। वर्भादी है। भी दूपार्णी याप्ट बहुत बढ़ी है। बहुत बड़ी आपको बता दे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी आजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और आजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 83 देने से पहले अंतिमिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आज एज़े शात को वक्तों चलाए एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है अक्टूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेधन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेख्ष के विशे में आपसे दोशत कहें मित्रों आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्या निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफरपुर के इलाके में दर्बंगा मदुबनी चंपारन के इलाके में ना केवल इबी सी भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग एंपी भारतिय जनता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा नए ने ने आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अतिपिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अतिपिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अतिपिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अथ पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है? अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अफचारी क्रूप से पहले शामिल करा हैं अशे थोड़ी बोलने देंगे पहले है थोड़ी इदर आज़े आप अजय आप का स्वागत है स्वागत है बहुत बहुत स्वागत है खड़े होना है? आजयो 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 तैंक यू आई हाँ आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेश सद्धिक जी अखले जी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूं योनोने मुझे मुझे मौकाह दिया है पारटी को मजबूत करने के लिए मैं पारटी ज्वाइन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पे मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार, मानेराहुल जी का आवार पटकर्ट करता हूँ, क्योंने मुझे मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जॉइन कर रहा हूँ, और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, उस पे मैं दिनलाद काम करूँ अभी किसी का हंकार तोरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस पाना है, जब तो आपको टिकट डिनाए हो गया, तो क्य यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस का इडिया है, तो किसी को भांसी की भी सजा होती है, तो उसकी आखरी क्छा पूछे जाती है, सर मेरा आप टिकट काट रहा है, आपने में जी एक वार पूछा भी नहीं, सिधा मैंने आकवार्ट टिवी में देखा कि मेरा टिकट काट गया, तो कहीं से निया अचित नहीं है, सर, आप सब समझ रहे ना, सर, सब समझ रहे ना, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है, सर, ये चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार दे जिसको समर्थन करेगी चुना वही जीतेगा आज यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सब का जवाब जनता देगी सांती से देगी जिसरा भार्ति जनता पार्टी का sitting samsat तो आप आप आपको रोज तो हम कुछ न कुछ ला कर पेश कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल साहिब 24 गणते जागरे है. जैनते ना कौन है साहिब जो 24 गणते जागरे है. जो पहले 18 गणते जागते थे, वो 24 गणते जागरे है. इतने चिन्तित हैं. प्रभालिये 腐हा प्रूलिये? यस्तितिभी असपस्ट करते हैं. अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंड्ली फाइट ठीटी आप जाहिए जाहिए पार्टी आपके साथ है इस्थिती पूर्णिया में और पपू यादव को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस् तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दिये जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सी सी हुए दो दिन हो चुके हैं, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है, तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का, तो वो कब तक हो जाएगा? पहले अंसर कौन करें, उप्री कुछ बता दिए. वो आप तें करीज़ें. सर, मानिय राहुल जी से मैं मिला था, दस मिनट की चर्चा होई थी, तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के विजन को आपको समझाया था, कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही, और मुझे इस बात की प्रसंता रही, कि जो हमारे पिता जी का विजन था, पिता जी भी हमारे पंचित समाज की राजनीती करते थे, जो सबसे दवे कुछले के थी, तो मानिय राहुल जी भी आप वही कर रहे हैं, और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है, कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी, कि सभी जगह हम जाती है, जन्होंना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी, तो हम करेंगे, तो यह सब चीज अच्छा लगा, और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं, बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है, तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती है. अब अखिलेश जी, आप, आपको लगा, आप भूल जाएंगे? ने, ने, हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे. ने, सीसी हो गया है, और आपको मालूम है, चार तारीख अंतिम डेट है, आज दो तारीख हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए. हो गया? हो गया, हो गया. लाइए हाथ, लाइए हाथ. लाइए हाथ, लाइए हाथ. बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है. तो बड़ी ख़वर आपको बता दे, भारतिये जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है, अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता, जनता जबाब देगी. अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी, बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता, मुझपरपुर से सांसत थे, टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 84 देने से पहले अंतिमिच्छा पूछी जाती है, मुझसे पूछा तक नहीं गया, टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ, और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है, मुझपरपुर से अजय निशाद को. वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक काब ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है. तो आपका हम स्वागत करेंगे, ओप्चारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं, अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहाँ के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें. मित्रों आप सभी को मालूम है, मुझभफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे, और EBC की आज बात जो सुरू हुई है, तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था, बिहार के राजनिती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का, वो उनके वज़े से हुआ. और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते, 2019 का चुनाओ जीते, उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे, इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया, और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे, कई बार बात होती थी, इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आन के में, ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ हाएगा, बलकि इनके बिक्तित्व और कृतित्व से निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद. एक सिटिंग MP, भारतिय जनता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें, कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, ने, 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 आपको बोलना चाहिए. मित्रों, सबको तो नमुश्कार हो गया, ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, तो नमुश्कार आप सब लोगों को. मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के, और दलित, शोशित, पीडित, और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं, और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने नेने किया, वो भी बिना शर्त, तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के सोशित पीडित और जो अथ पिछडों की और पिछडों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोलना है अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्चारिक रूप से अचा पहले शामिल करा है ऐसे थोड़ी बोलने देंगे पहले इधर आजया आप अप सेंटर है यह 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 अपका स्वागत है अरी नी नी आसने है समया स्मया सुपह टारी ने चलो करेश भारिवार में स्वागट एथ था था थे थैंक युकी अभी और है अब यह और है यह लेव लेवल सुपन बुढ एक जवेट जी कुछ जवेट जी के मेंबर है कि आए जाए है। कि दो पिंदे जिए के लिए ठीज़े कर एवे, आज कूल एकाथशा डाए। अरे बीचमें आवा ते नीट आए और में आगया। कि खाले होना है। आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखे मानिय परदेश सद्यक जी, अखलेश जी, परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकर करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकर करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पे मैं दिनलाद काम करूँ किसी का अहंकार तोरना है, और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी, आज आप कॉंग्रेस जोईन कर रहे हैं, और इस वक्त कर रहे हैं, जब आपको टिकट डिनाय हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस की आइडियोलजी अच्छी है? सर, मेरा आप टिकट काट रहे हैं, आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं, सिधा मैंने आपको टिवी में देखा कि मेरा टिकट काट गया, तो कहीं से नहीं अच्छीत नहीं है, सरु सर, आप सब समझ रहे हैं, सर, सब समझ रहे हैं, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है, सर, ये चुनाओ जो है धनबल वहुबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा, पहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं, सब का जवाब जनता देगी, सांती से देगी. परवजी, ये पीसरा भार्ती जनता पाटी का सिथिं सांसथ है, वो आपने सामिल के है, क्या अब भी आपके तरकस में कुछ हैं, जो और आने बाएंगे? आप को रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे-ागे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है, आजकल साहिब 24 गंटे जाग रहे हैं, जानते न कौन है साहिब जो 24 गंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 गंटे जागते थे, वो 24 गंटे जाग रहे हैं, इतने च अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाहिए चुनाव लड़िए पार्टी आपके साथ है इस चिती पूर्णिया में और पपू यादब को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विकृती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्तिती आएगी तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी आरतालीस घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांधी से मिले कला आप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें उभी कुछ बता दिए अब वो आप तेकरी से अब शर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के विजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पिता जी का विजन था पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी आप वही कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की स बात की जाती है तो यसम से की चर्चा नहीं की जाते हैं। अब आप अखिलेश्च जी, आप अब भूल जाएंगे?" नै, ने, हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो इघर तक जाएंगे। CC हो गया है, और आपको मालूम है 4 तारीक अन्तिंडेट है, आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिगयासा आज खतम होनी चाहिए हो गया हो गया हो गया शाइए हाथ लाईए हाथ लाईए दन्यवाद बहुत बड़ी आपको बता दे भारती जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़बर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 85 देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जाती है वोसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और ख़बर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आजय निशाद को वक्तों चलाए एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे ओप्चारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहां के राजनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनिति में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाज़पा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाज़पा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझबफरपुर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा, बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी, धन्यबाद एक सिटिंग MP, भारतिय जन्ता पार्टी के, पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जादा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूँगा, नए ने ने आपको बोलना चीए मित्रों सबको तो नमश्कार हो गया ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, तो नमश्कार आप सब लोगों को, मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदोलन के, और दलित, शोशित, पीडित, और अति पिछलों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उन्ही के नक्षे कदम पर अति पिछलों की आवाज को बुलंद करते रहे हैं, और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अति पिछलों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित हो का जो इन्होंने निर्ने किया, वो भी बिना शर्त, तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीडित और जो अथि पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है, वो और मजबूत होगी, और मैं इनी शब्दों के साथ अजय जी का स्वागत करता हूँ, और अजय जी को, बोलना है, अजय जी को, लेकिन पहले इनको हम अप्चारिक रूप से, पहले शामिल करा हैं, ऐसे थोड़े बोलने देंगे, अप में बिदोन से, आप इसे ने पे अंप सेंटे का, यहाँ, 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 एस यहँए, आपका स्वागत है, 얼िकरे है, स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है, थैंक नी थिए। अबी ओड़ा हाई? गेलो कुपलुबुबू जवेजी को जवेजी के मेंबर है मेहतवकून आथ, तुमने यहाँ? यहाँ तुमने हाँ? आछे वाव लेंगे सरापन आप।मने है के साथ वेमिजी के साथ बुआता पहले जवेफेदा. खहले होना है? आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखे मनिय परदेश सद्यग जी अखले जी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिस नेतित का अबहर मासकर मनी राहूल जी का आबहर पटकर करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूं और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इसके मैं दिन लात काम करूँ सब्सक्राइब करना है खोया हूआ सम्मान हमको वापिस बाना है मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रिस के आडियोलजी अच्छे है सर मेरा तिकट काट रहा है आपने मीजी एक वार पूछा भी नहीं सिधा सिधा आप मैंने अक्वाड टिवी में देखा की मेरा तिकट कट गया तो कहीं से निया अचित नहीं है सर आप सब समझ रहे ना सर सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर ये चुनाव जो है धनबल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाव वही जीतेगा आज ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी कि आप रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगए-आगे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है आजकल साहब 14 गंटे जागरे हैं. जानते ना कौन है साहब जो 24 गंटे जागरे है, जो पेले 18 गंटे जागते थे, उग 14 गंटे जागरे हैं। इतने ही किनति carne डिया है, ही जाना जाना प्रभारियर, BTotta का दूलिया है? क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंट्ली फाइट ठीपी आप जाईए च्कावन अर ये पार्टी आपके साथ है इस्थिती पूर्णिया में और पपू यादब को लेकर क्या ह आपकी परशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारे समझो उता हुआ है उस पर हाईकमान का की सहमती और स्वीक्रिती के बाद होता है तो फिर हाईकमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांदी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले अंसर कौन करें उप्री कुछ बता दिए वो आप ते करी सर सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कांग्रेस के वीजन को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की परसंता रही कि जो हमारे पिता जी का वीजन था पिता जी भी हमारे पंचित समाज की राजनीती करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जगह हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो ने सी सी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अंतिम डेट है आज दो तारीक हो गया है तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया हो गया लाइए हाथ लाइए लाइए दनेवाद तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारती जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है आजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए हैं और उन्हें ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्हें ये भी कहा कि 85 देने से पहले अंतिमिच्छा पूछी जाती है मुझसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक काब ब्रेक के बाद भी खबरों का सलसला लगातार जा रही है अक्तूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें ये नहीं समझ वे आए तो आपका हम स्वागत करेंगे आपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहां के राधनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझभफर पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनरान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और एबी सी की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ इबी सी का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहाँ लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित्व और कृतित्व से निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिले भारतिय जनता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी, आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है, इससे जाधा बोलना उचित नहीं है, मोहन प्रकाश जी मैं आपसे आगरह करूंगा, नए ने ने आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना, क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी, तो नमुश्कार आप सब लोगों को, मित्रों, अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चक्लिश जी ने आपको बताया, कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं, सिर्फ इतना नहीं, समाजवादी आंदुलन के, और दलित, शोशित, पीडित, और अतिपिछणों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं, और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अतिपिछणों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं, और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है, ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं, लेकिन ये सभी अतिपिछणों की आवाज बिहार में हैं, मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्णे किया, वो भी बिना शर्त, तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ, और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीडित और जो अथ पिछणों की और प स्वागत करता हूँ और अजय जी को बोला है? बिल्कुल अजय जी को लेकिन पहले इनको हम अफचारिक रूप से अच्छा पहले शामिल करा हैं ऐसे थोड़ी बोलने देंगे पहले है इधर आज़ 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 इस यस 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 आपका स्वागत है अरि निनी मिनिय स्वेगा सही आया है है साही है सलोक थांडरिष न अरिवार में स्वायदे, स्वागते है Thank you जूव कि अभी और है, अभी और है अभी ऑर आये ले लेल एक जवेची को थे जवेची सीची के मेंभर है में तो कुनात्यी अजय वाज़ बागे गारे तो अभाद बाहत बहुत स्वाद़ कि अखले होगा होगा है अजय बीचि में होना ताहितो ये ये अखले होना है आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखे मानिय परदेश सद्यक जी अखलेजी परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पे मैं दिनलाद काम करूँ परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानिय राहूल जी का आवार पटकट करता हूँ कि उन्होंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो इस पे मैं दिनलाद काम करूँ किसी का हंकार तोरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बाना है जब तो आपकी कहजार भारती जिंदापार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोइन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाए हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रिस की आइडियोलजी अची है सर किसी को भांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरी इक्छा पूछे जाती है सर मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं सिधा सिधा मैंने आकवार्ण टिवी में देखा कि मेरा टिकट कट गया तो कहीं से नहीं अचित नहीं है सर आप सब समझ रहे ना सर सब समझ रहे ना पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है सर यह चुनाओ जो है धनबल वाहूबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जनता सम्मान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करेगी चुनाओ वही जीतेगा आज यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जबाब जनता देगी, सांती से देगी आज करते हैं आज कल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं जो पहले 18 घंटे जागते थे वो 24 घंटे जाग रहे हैं इतने चिंतित हैं प्रभारिया गया है भाईया बूलिया जो तक हम तब कहा बना करें तो कि अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पर कारवाई हो की या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडिवाइट के लिए चानाव लड़ेंगे बार्टी आपके साथ है इस्थिति पूर्णिया में और पपू यादव को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस् मताले लेगा गए टो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है लेगेर सब्सक्राइब कि जो दो दिन हो चुके हैं बिहार से लेके दिली तक इंतजार हो रहा रहा है तीनों सीटों पर candidate के एलान का तो वो कब तक हो जाएगा पहले आंसर कौन करें जो कुछ बता दिए अब वो आप ते करें सर मानिय राहूल जी से मैं मिला था दस मिनट की चर्चा होई थी तो उन्होंने पूरे कंग्रेस के वीजन को अब को समझाया था कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही और मुझे इस बात की प्रसंता रही कि जो हमारे पीता जी का वीजन था पीता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीति करते थे जो सबसे दवे कुछले के थी तो मानिय राहूल जी भी वही कर रहे हैं और आने बाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी सभी जग हम जाती है जनगना कराएंगे और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे तो यह सब चीज अच्छा लगा और जहां तक यह जो आप बोल रहे हैं बड़े लोग से कभी भी बात की जाती है तो यह सब की चर्चा नहीं की जाती अब अखिलेश्जी आप आपको लगा भूल जाएंगे ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे तो नहीं, सीसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारिख अन्तिम डेठ है, आज दो तारिख हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खतम होनी चाहिए हो गया? हो गया हो गया लाइए हाथ लाइए अलाईटन स्वाइबाद Ś다 मते你चा से खतना था हुआ है खतने वाध जाने और भाधना मुस्वाग लापतने आख बहुद़े है, बहुद बढ़ी है भुद ऴढ़े भुद भुद ऑत्र करता है आप य। वर हमकोसते बनकौक पढ़्डी में hatte this तो बड़ी ख़वर आपको बता दे भारतिय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी आंसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 20 Saya देने से पहले अंति मिजशाद पूछी जाती है वह से पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझह परपुर से अजय निशाद को वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक काब ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है तो आपका हम स्वागत करेंगे अपचारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजय निशाद जी के विशे में वहाँ के रादनितिक परिपेक्ष के विशे में आपसे दोशप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफ़र पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वज़े से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपूर के इलाके में दर्भंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जोइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उन्हीं के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्ने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीड़ित और जो अथि पिछणों की और पिछणों की जो लड़ाई है वो और मस्बूत होगी और मैं इन्ही शब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को आजय जी को लेकिन पहले इनको हम अफचारी क्रूप से अच्छा पहले शामिल करा है ऐसे थोड़े बोलने देंगे सोड़ेर इधर आजा और स्वागत है आप संटर्ट अपका स्वागत है अरि नियो समय कैसा आई है सुपर्ण जावेच जी सीची के मेंबर है कडे। अब आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें मानिय परदेशद्द्ध जी, अखली जी, परभारी मोहन जी, पवन खिरा जी और सिस नेतित का आवार, खासकर मानीराहूल जी का आवार पटकर करता हूं, योनोंने मुझे मोका दिया है, पार्टी को मजबूत करने के लिए, मैं पार्टी जोइन कर रहा हूं, और पार्टी क कैसे मजबूत हो, कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो, इस पर में दीन लात काम करूँ। कैसे मजबूत सिपाही के तौर पर थी, आज आप कॉंग्रेस जोइन कर रहे हैं, और इस वक्त कर रहे हैं, जब आपको टिकट डिनाय हो गया, तो क्या यही वज़ा है, जिसकी वज़ा से आपको कॉंग्रेस के आडियोल्जी अच्छी है? मैं देखा कि मेरा टिकट कट गया, तो कहीं से नहीं अच्छीत नहीं है, सर. सर, आप सब समझ रहे हैं, पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है, सर. यह चुनाओ जो है, धनबल वहुबल का नहीं है, जनता के बल का है, तो जिसका जनता सम्मान करेगी, जिसको प्यार देगी, जिसको समर्थन करेगी, चुनाओ वही जीतेगा. आप जो यह लोग जो अहंकार फैला रहे हैं, खासकर सोसल मेडिया में, जो भी कॉमेंट करते हैं, गंदे गंदे कॉमेंट करते हैं, सबका जवाब जनता देगी, सांती से देगी. परवण जी, यह इसरा भार्ती जनता पार्टी का सिटिं सांसथ है, जो आप जो रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं, आगे-ागे देखिए, बहुत कुछ होने वाला है. आजकल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं, जानते ना कौन है साहब जो 24 घंटे जाग रहे हैं, जो पहले 18 घंटे जागते थे, और 24 घंटे जाग रहे हैं, इतने चिंतित हैं. आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है, आपकी जो जिग्यासा है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो हमारा समझ होता हुआ है, उस पर हाई कमान का की सहमती और स्विकृति के बाद होता है. ठीक है, अब अगर ऐसी परिस्थिती आएगी, तो फिर हाई कमान उस पर फैसला लेगा. तो चार में तो अभी 48 घंटे बागी हैं. अजय जी कलाप राहूल गांधी से मिले, तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है, जैसे पाट्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी, क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है? और एक अख्लेश जी से सवाल है कि सर, सीसी हुए दो दिन हो चुके हैं, बिहार से लेके दिल्ली तक इंतजार हो रहा है, तीनों सीटों पर कैंडिडेट के एलान का, तो वो कब तक हो जाएगा? पहले आंसर कौन करें, उगी कुछ बता दिए। कर रहे हैं और आने वाला समय में जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है कि जहां-जहां कॉंगरेस की सरकार आएगी सभी जातिये जनगना कराएंगे, और उस हिसाब से जितनी भागदारी होगी, जितनी जिसकी हिस्सेदारी होगी तो हम करेंगे, तो यह सब चीज अ कर दू आप को लग बूल जाएंगे? ने ने हम जानते हैं भूलेंगे भी तो घर तक जाके पुछेंगे. ने सीसी हो गया है और आपको मालूम है चार तारीक अंतिम डेट है, आज दो तारीक हो गया है, तो हो जाएगा आपकी जिग्यासा, आज खत्म होनी चाहिए. अब कर दो और यतो लाइब दन्यवाद बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बढ़ी ख़वर आपको बता दे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है अजय निशाद अब कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए है और उन्हों ये कहा कि पार्टी एहंकार से नहीं चलता जनता जबाब देगी अजय निशाद ने इन मुद्दों पर भी अपनी बात रखी बड़ी ख़वर ये है कि अब कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है और अजय निशाद ने ये भी कहा कि पार्टी में एहंकार नहीं चलता मुझपरपुर से सांसत थे टिकेट नहीं मिलने से नाराज थे और उन्होंने ये भी कहा कि 87 देने से पहले अंति मिच्छाब पूछी जाती है उसे पूछा तक नहीं गया टिकेट कार्ट दिया गया और अब कॉंग्रेस के साथ और खबर ये भी है कि कॉंग्रेस से टिकेट मिल सकता है मुझपरपुर से आज है निशाद को वक्तों चलाएक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला लगातार जा रही है तूबर को हुआ हो वो भाजपा में क्या कर रहे थे अब तक हमें यह नहीं समझ भाए तो आपका हम स्वागत करेंगे आप चारिक रूप से लेकिन उससे पहले मैं अखिलेश जी से निवेदन करूँगा कि अजे निशाद जी के विशे में वहां के राधनितिक परिपेक्ष के विशे में आप से दो शप्त कहें मित्रो आप सभी को मालूम है मुझफः पूर से इनके पिता जी चार बार कैप्टन जैनर्यान निशाद साहब हमलों के भी नेता थे और EBC की आज बात जो सुरू हुई है तो इनके पिता जी से सुरू हुआ था बिहार के राजनीती में जो रिलिवेंस हुआ EBC का वो उनके वजह से हुआ और लगातार चार बार के बाद ये 2014 का चुनाओ जीते 2019 का चुनाओ जीते उसके बाद अच्छा कहा आपने की ये भाजपा में क्यों थे इनके पिता जी लगातार भाजपा के वसूलों के खिलाप उन्होंने काम किया और ये भी थे जरूर वहां लेकिन घूटन में ही रहते थे कई बार बात होती थी इसलिए कॉंग्रेस परिवार में मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे पूरी उमीद है कि इनके आने से पुरा मुझभफरपुर के इलाके में दर्बंगा, मदुबनी, चंपारन के इलाके में ना केवल EBC भोट हमलों के तरफ आएगा बलकि इनके बिक्तित और कृतित उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस संगठन को भी मजबूती मिलेगी धन्यबाद एक सिटिंग MP भारतिय जन्ता पार्टी के पार्टी जॉइन करें कॉंग्रेस पार्टी आप समझ लीजिए हवा किधर चल रही है इससे जादा बोलना उचित नहीं है मोहन प्रकाश जी मैं आप से आगर है करूँगा नए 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 आपको बोलना चाहिए मित्रों सबको तो नमुश्कार हो गया ना क्योंकि पिछली बार किसी ने सिकायत की थी तो नमुश्कार आप सब लोगों को मित्रों अब जैसा हमारे प्रदेश अध्यक चकलिश जी ने आपको बताया कि इनके पिता जी चार बार और दो बार ये संससद से रहे हैं सिर्फ इतना नहीं समाजवादी आंदोलन के और दलित, शोशित, पीडित और अति पिछडों के आवाज उठाने वाले वो रहे हैं और ये भी उनी के नक्षे कदम पर अति पिछडों की आवाज को हमेशा बुलंद करते रहे हैं और बिहार की राजनीती में इनका और इनके परिवार का एक महतुपूर्ण स्थान रहा है ये वैसे EBC में मलाह समाज से आते हैं लेकिन ये सभी अति पिछडों की आवाज बिहार में हैं मैं अजय जी का जो आज कांग्रेस परिवार में समलित होने का जो इन्होंने निर्ने किया वो भी बिना शर्त तो पूरे कांग्रेस परिवार की तरफ से मैं इनका स्वागत करता हूँ और मुझे उमीद है कि इनके आने से जो श्री राहुल गांधी जी का इस देश के शोशित पीड़ित और जो अथि पिछड़ों की और पिछड़ों की जो लड़ाई है वो और मजबूत होगी और मैं इन्ही शब्दों के साथ आजय जी का स्वागत करता हूँ और आजय जी को बोलना है आजय जी को लेकिन पहले इनको हम अप्शारिक रूप से पहले शामि खोड़ाम इदर आजा आजया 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 यह इस यह इस आपका स्वागत है अरी नी नी चैसरेगा स्वागत थर्था ख भरिष्ट में स्वागत है थांगकिन दिट्रों की अभी और है अभी एईलिव व्यक्तुन को एक जावेद जी को जावेद जावेद जी सीजी के मेंबर है आए है कि अशी वाड़ेद सब देना देल. आए है ही जावेद जावेद जी ने आए है? आपका स्वागत है अब आप अपने विचार सब के सामने रखें के मानिय Pardesadsagfruit जी अखिलेजी परभारी मोहन जी पावन्खिरा जी और सैस्ते नेतित का आपर मानिय रहूजी का आपरड़ करता हूं योनोंने मुझे मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो उस पे मैं दिन लात काम करूँ परभारी मोहन जी पवन खिरा जी और सिसनेतित का आवार मानेराहुल जी का आवार पटकर करता हूँ क्योंने मुझे मौका दिया है पार्टी को मजबूत करने के लिए मैं पार्टी जोईन कर रहा हूँ और पार्टी कैसे मजबूत हो कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो उस पे मैं दिन लात काम करूँ नहीं गिसी का हंकार तुरना है और अपना खोया हुआ सम्मान हमको वापिस बना है जब तो आपकी कहेचार भारती जिंदापार्टी के मजबूत सिपाही के तौर पर थी आज आप कॉंग्रिस जोईन कर रहे हैं और इस वक्त कर रहे हैं जब आपको टिकट डिनाय हो गया तो क्या यही वज़ा है जिसकी वज़े से आपको कॉंग्रिस की आइडियोलजी अच्छार किसी को भांसी की भी सजा होती है तो उसकी आखरीक्षा पूछे जाती है सब मेरा आप टिकट काट रहे हैं आपने में जी एक बार पूछा भी नहीं सब समझ रहे नो सब समझे रहें न का पार्टी में अहंकार से नहीं चलता है यह जशल इन धनब्ल वहुबल का नहीं है जनता के बल का है तो जिसका जंता समान करेगी जिसको प्यार देगी जिसको समर्थन करीगी चुनाओ वही जित एक IT आज ये लोग जो अहंकार फैला रहे हैं खासकर सोचल मेडिया में जो भी कॉमेंट करते हैं गंदे-गंदे-गंदे कॉमेंट करते हैं सबका जवाब जनता देगी सांती से देगी इसरा भाति जनता पार्टी का सिपिंग सांसट है आप आप रोज तो हम कुछ न कुछ लाकर पेश कर रहे हैं आगे-आगे देखिए बहुत कुछ होने वाला है आज कल साहब 24 घंटे जाग रहे हैं जानते न कौन है साहब जो 24 घंटे जाग रहे हैं जो पहले 18 घंटे जागते थे ते फो 24 घंटे जागए इतने चिन्ते थे तिस्थिति असपस्ट कर दो आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के पीदिया आप जाहिए चुनाव लड़ेंगे वो और अलाकमान का इंजार हैं क्या अगर वो पार्टी डिसिप्लिन को तोड़ते हैं तो उन पे कारवाई होगी या आप लोगों ने उनको ये कह रखा है कि फ्रेंडी फाइट के भी आप जाहिए चुनाव लड़ेंगे पार्टी आपके साथ है इस्थिति पूर्णिया में और पपू यादव को लेकर क्या है आपकी प्रशन बड़ा अच्छा है आपकी जो जिग्यासा है बहुत अच्छा है लेकिन जो हमा करा समझ होता हुआ है उस पर हाइकमान का की सहमती और स्विक्रिती के बाद होता है ठीक है अब अगर ऐसी परिस्थिति आएगी तो फिर हाइकमान उस पर फैसला लेगा तो चार में तो अभी 48 घंटे बाकी है आजे जी कला आप राहूल गांधी से मिले कला आप राहूल गांधी से मिले तो क्या उन्होंने आपको हरी जंडी दे दी है जैसे पार्टी में शामिल होने की हरी जंडी दी क्या चुनाव लड़ने की भी हरी जंडी दी है और एक अखलेश जी से सवाल है कि सर सीसी हुए द सर, मानिय राहुल जी से मैं मिला था, दस मिनट की चर्चा हुई थी, तो उन्होंने पूरे कॉंग्रेस के विजन को समझाया था, कि पार्टी आगे क्या विचार कर रही, और मुझे इस बात की प्रसंता रही, कि जो हमारे पिता जी का विजन था, पिता जी भी हमारे बंचित समाज की राजनीती करते थे, जो सबसे दवे कुछले के थी, तो मानिय राहुल जी भी आप वही कर रहे हैं, और आने बाला समय में, जैसा कि उन्होंने सभी भासन में भी बुला है, कि जहां-जहां कॉंग्रेस की सरकार आएगी, सभी जातिये जन गरना कराएंगे, और उस की चर्चा नहीं की जाती, अब अखिलेश जी आप, आपको लगना भूल जाएंगे, नहीं हम जानते हैं, भूलेंगे भी तो घर तक जाके पूछेंगे, तो, नहीं, सीसी हो गया है, और आपको मालूम है, चार तारीक अंतिम डेट है, आज दो तारीक हो गया है, तो हो जा हो गया हो गया हो गया हो गया, मौौगए बहुत बड़ी आपको बता दे भारतिय जनता पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है